कालम खगे मृगय नगः सिद्धदेव महाशिवा कालम समान वर्धन्ते यतो भाव युगे युगे। इसका मतलब है ऋषि मुनि और देवताएं, पक्षी और समुद्र के जीव, ये सभी समय के साथ बदलते हैं, लेकिन आकाश को कोई नहीं बदल सकता। अगर ऐसा है तो नश्वर मनुष्य के रूप में हम इतने जिद्दी क्यों हैं? जो सोचा अगर वो नहीं हुआ तो जो हुआ था उसके बारे में सोचकर क्यों चिंता करता है? मैं अक्सर आदित्य से बोलती थी, बचपन से वो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। एक साधारण खिलौने की वॉच पहनता था, उसमें से टाइटन में बदलने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ी। नई वॉच मिलने पर वो पुरानी वॉच को किसी को देता भी नहीं और फेंकता भी नहीं।
हम्म। हाँ।
अभी भी उसके रूम में पुरानी वॉच को दीवार पर कील मारकर लटका कर रखा हुआ है। उसमें वो खिलौने की वॉच है।
हाँ।
जो चीज उसे पसंद आ जाती है उसके लिए जिद करता है।
आश्चर्य की बात है, इतने छोटे बच्चे में इतनी सारी क्वालिटीज।
हाँ, और भी एक हैरानी की बात है, कॉलेज जाने के लिए उसने गाड़ी मांगी। ठीक है, घर में जो कार है उसमें से जो पसंद है वो लेकर जा, लेकिन उसने कहा कि नहीं, मुझे बाइक ही चाहिए, या बी एम डब्ल्यू शोरूम में अपना रशीद है ना, लेटेस्ट मोटर बाइक बुक कराने के लिए कह दिया उसे।
हम्म। ओ। हम्म। ओ।
आदित्य ने कहा नहीं, मुझे बुलेट चाहिए, वो भी अपने दादाजी की बुलेट चाहिए। और इस बात के लिए उसने जिद पकड़ ली और उसी बुलेट में कॉलेज जाया करता था।
So sweet.
उसके घर छोड़े अस्सी दिन हो गए हैं। उसके बारे में हम बिना सोचे जी रहे हैं क्या?
आठ सौ दिन भी हो गए हो तो क्या हुआ, I don't care. उसकी कोई ग्रेट लव स्टोरी नहीं है, मैं क्या करूं इसमें?
माँ,
अस्सी दिन नहीं हुए, पूरे बयासी दिन हो चुके हैं उसे घर से निकालकर। एक बात अच्छी तरह से याद रखना, लाइफ के अगर किसी भी सब्जेक्ट में हम डीपली जाएंगे तो सिर्फ जीरो हासिल होगा, और तुम्हारा भाई उस जीरो के बहुत ही करीब है।
जी मालकिन।
मूर्ति, गाड़ी स्टार्ट करो।
ए पागल, ये मेरी नाइटी है। बदतमीज।
रुको रुको। Shit. Oh God. My fiance, I think he's at the door.
वो ऐसे अजीब गाने क्यों गा रहा है?
ओहो, अब ये जरूरी है क्या? प्लीज गो ना।
ए सेटअप यार, दो मिनट में हो जाएगा।
Listen, I don't want to spoil the mood. First time वो और मैं अकेले में मिलने वाले हैं। प्लीज गो ना baby.
Hey it's okay baby, अपना भी तो फर्स्ट टाइम है ना, वो वेट कर लेगा, don't worry.
Please leave. I said leave me.
Leave me. हाँ उतार।
Go. हाँ।
मिमी मिमी क्या कर रही है? उतार। हाँ हाँ मैंने बुलाया था, तूने बुलाया था ना। मूड बनाकर जाने के लिए कहेगी तो कहां जाऊंगा? हाँ लेखा, आ, तुमने बोला था ना मेरा सेमिनार मिस किया था, अभी आओगी?
Hello sir. हाँ, shall I come to the seminar hall sir?
एड्रेस दूं क्या? Hey no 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 no, मेरे फ्लैट पर आना है। Okay.
Idiot.
हाँ बोल भाई, जरा मुंह खोलिए।
ए पार्थिव, उस दिन तेरे क्लिनिक पे आया था तब एक लड़की ने मुझे देख के कहा था कि मैं बहुत हैंडसम हूँ, याद है क्या?
हाँ दीप्ति है मेरी फैमिली फ्रेंड। क्या हुआ?
बुलाऊंगा तो फ्लैट पे आएगी क्या?
फ... फ्लैट में? ए भाई मेरी बात मान, शांत रहे, पता चलेगा तो बहुत बेइज्जती हो जाएगी।
ए ऐसा कुछ नहीं होगा, वो आएगी या नहीं?
ए उसका ऑलरेडी बॉयफ्रेंड है, नेक्स्ट ईयर उसकी शादी है, समझने की कोशिश कर।
ओह नेक्स्ट ईयर ना, अभी बुलाऊंगा तो आएगी।
ए
ए, आएगी या नहीं?
ए मेडिकल साइको, दिन बे दिन तू इतना चीप बिहेव कर रहा है। नहीं आएगी वो लड़की, तो अपनी हरकतें बंद कर और उस मीरा को भूल जा।
क्या कर रहे हो? मैं देता हूं ना।
ऑटो।
हे, अरे ये क्या भाई, तुमने ऑटो में शुशु कर दिया?
डायपर ओवरफ्लो हो गया यार।
क्या कहा, डायपर? अब अरे जब आता है तुम्हें पता नहीं चलता क्या? सुबह सुबह गाड़ी को गंदा कर दिया, छी।
हाँ, वो देख देख, सुसु किया होगा।
मीरा, मीरा, ए मीरा, क्या खा रही हो? इडियट, मुंह खोलो अपना। क्या खा रही हो? छी, चिकन खा रही हो? थूको थूको, बाहर निकालो। किसने दिया चिकन तुम्हें?
सर, कुत्ते चिकन खाते सर।
महेश्वरी, तुमसे कितनी बार कहा है इसे कुत्ता मत कहो।
Sorry sir.
Meera ने तुम्हें कोई तकलीफ दी है क्या?
हम्म,
इसका शिट विट भी मैं ही क्लीन करता हूं ना, तो फिर तुम्हें इतनी तकलीफ क्यों है?
हाँ।
चिकन कब से खाना शुरू कर दिया? हाँ, वेज से नॉन वेज बन गई। हाँ
हम्म, इसने कहा था क्या आपसे? अ, अ, इसने कहा था क्या?
हाँ बोली, जाओ जाके अपना काम करो। क्या करती है मीरा? हुँ? पागल। ए, तुम्हारे चेहरे से ये मुस्कुराहट और हंसी गायब कर दूंगा। देख रही है मीरा, ये हमें देख के कैसे हंस रही है।
दीपा, आज फोर आवर्स की सर्जरी है, जरा सावधान रहना और डांट मत खाना।
ओके.
हाँ
Good morning sir.
Hmm,
Shiv.
Good morning doctor.
good morning.
आजा आजा आजा।
Sorry
This is a classic case of angular malunion of the femur. चाचा आप भी सुनिए, आपके लिए भी है। जैसे स्किन कटने के बाद ठीक हो जाती है, वैसे हड्डियां भी हो जाती हैं। पिछली बार फ्रैक्चर हुआ था तब एक लोकल डॉक्टर की मदद से आपने क्रेप पट्टी लगाई थी, ये ठीक नहीं है। ओके, इससे हड्डी ठीक तो हो गई लेकिन एक गलत एंगल में। ओके, इसकी वजह से आपकी मोबिलिटी अफेक्ट हो गई और आपको दर्द भी हो रहा है।
हम्म,
तो अब हम एक काम करेंगे, हम इसे ब्रेक करेंगे, जो एक्सेस है उसे काट देंगे और इसे स्क्रू से स्ट्रेट फिक्स कर देंगे। ओके,
डॉक्टर, सर्जरी तो पैर में करना है, मगर शेविंग हर जगह कर दिया, चाकू इधर उधर तो नहीं लगाएगा ना?
तुम लोगों ने पेशेंट को एक्सप्लेन नहीं किया था क्या?
अब किया है सर।
चाचा ये प्रोसीजर है, ये कोई टेंशन नहीं है। जब क्रिकेट खेलते हैं तो पिच ही नहीं साफ करते, पूरा ग्राउंड साफ करते हैं ना, वैसा ही समझ लीजिए। ओके, कुछ टेंशन नहीं है।
अच्छा अच्छा अच्छा, हाँ।
Okay, you will be all right. हम्म तो अब उस पेशेंट का मामला सेटल हो गया क्या?
हो गया सर।
बेड नंबर एटीन के लिए ओ टी रेडी करो।
सर, उनके ज्योतिष ने कहा था आज का दिन अच्छा नहीं है, तो सर्जरी कल कर सकते हैं।
ए, मैं कल नहीं आने वाला, मुझे कल मीरा को पार्क में लेकर जाना है।
तो फिर कैसे सर?
कैसे का क्या मतलब है? पेशेंट से जाकर कहो कि पहले उसे सेप्टिक हो चुका है, अगर आज ऑपरेशन नहीं किया तो उसके पैर के साथ कुछ और भी काटना पड़ेगा।
ओके
दीपा तो मोटी तैयार करो।
Okay sister.
Sir, M O ने लॉगबुक में एंटर करने से मना किया है और पिछले दो महीने से बहुत ज़्यादा पेशेंट आ रहे हैं, इसलिए कोई प्रॉब्लम ना हो जाए सर।
ए, ये लॉग बुक का झमेला फिर से क्यों आ रहा है? Don't bring this shit to me Tulsi, you go handle it yourself यार।
Okay sir.
Robben for Vidal! At full pelt. And pretty close with another minutes of the half. Ronaldo twisting, Ronaldo shot!
Yeah, keep it hot, keep it flowing like a rock star. Get your keep it rolling like a mob star.
Boys, sorry.
कोई प्रॉब्लम नहीं bro.
Enjoy the show Aadi.
Tarun, cut कहाँ हुआ?
ये इधर।
और कहाँ?
ए, संभाल कर, अपने हाथ से ढक, अगर अंदर गया तो अंदर का हिस्सा जल जाएगा। फिर तेरे लिए चड्डी पहनने में भी बहुत तकलीफ होगी, याद रखना।
तुम लोग कैसे मेडिकॉस्ट हो यार? फर्स्ट एड किट बैग लानी चाहिए थी ना।
ए चश्मेश, हमें क्या सपना आया था कि सर फुटबॉल मैच में पार्टी करने वाले हैं?
इस वक्त सेंट पैट्रिक्स लीड कर रहे हैं और इस वक्त अजय आ चुके हैं इक्वलाइजर करने। देखते हैं वो ये
ए, अजय, मार के मुंह फोड़ दे कमीने का।
इंपॉर्टेंट मैच है और ये गोल गेम का रुख बदल सकता है।
ऐसा है क्या? तू गोल करके दिखा। तूने गोल किया ना, शहर के बीच बिना कपड़ों के भागूंगा। आजा, दिखा कितना दम है।
कम ऑन, गोल कर। Come on!
आदि मार्क करके जा।
ए, आदि।
हाँ इधर दे,
बाहर बेचा तू। कम ऑन, चल मार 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 मार। चला जा।
ए, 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 पागल, उसे क्यों पकड़ रहा है बे?
आदि चल चल, आदि बात सुन। आदि तीन मिनट और वेट कर, ट्रॉफी हमारी है। वो रेफरी तुम्हें भड़का रहा है, रेफरी को पटाएगा यार। आदि समझा कर प्लीज।
गेम शुरू करो।
Come on boys, okay चलो
come on come on, चलो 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 चल चल चल।
Yes!
Woo! Yeah! Very good boys, very good.
चल चल चल।
ये चलो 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 फिर से।
चलो चलो चलो
अरे क्या यार,
वापस आ शॉट मारेंगे।
ए समर,
चला जा जा जा।
चलो चलो।
क्या कर रहा है? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया खेला, बहुत बढ़िया।
क्या बात है,
शानदार, मजा आ गया।
एनर्जी लेवल बढ़िया।
मैच खत्म होने में तीन मिनट बाकी है। इस बार भी ये कप हमारा ही होगा। Come on boys, come on.
जरा जरा वहां देख तो।
आदि पीछे दे,
आदि पीछे दे,
आदि पीछे।
हे तरुण, मेरे लिए जाकर इस ग्राउंड का गेट बंद करके आना प्लीज यार।
आदि नो!
इसको छोड़ना मत आदि, उसके मुंह पर लात मार, मार मार इसे, और मार मार, छोड़ना नहीं, छोड़ना नहीं आदि, मार इसे,
छोड़ना नहीं उसे, मार। बहुत बनता है, ले और दे, भगा भगा के दे उसको,
मार मार
मार उसको, और मार। शाबाश आदि, बहुत बढ़िया, शाबाश, दबा के मार उसे,
आदि, छोड़ना नहीं इसको, बच के नहीं जाना चाहिए। मार मार इसके मुंह पर, और मार और मार, खींच के मार, और जोर से, मुंह तोड़ दे इसका।
बहुत बढ़िया। इसे तो
आ, मार इसे, आज के बाद ही किसी पे हाथ नहीं उठा पाएगा।
खेलती खेलती
सुपर।
शाबाश, बहुत अच्छे।
ये कमीने अंकल, वो नीचे रख।
मेरे भी सिक्स पैक है, पता है क्या?
हे आदि, तूने जिसे गाली दी वो आदमी पता है कौन था? हमारे स्टेट का फुटबॉल कन्वीनर। तुमने तो उसे इतनी इज्जत दी कि उसे गूज़बम्प्स आ गए होंगे। कप रखकर सीधा रास्ता पकड़ के चला गया।
वो जानता था कब हमारा है, इसीलिए वहीं छोड़ के चला गया। ये जरा पानी देना।
आदि, डीन तुम्हें बुला रहे हैं।
Good morning and a very warm welcome to all new students. सौ साल के पुराने इतिहास के इस कॉलेज में आकर आपको कैसा महसूस हो रहा है? और ये जो कॉलेज है, come in.
Sir may I come in?
This is doctor Adithya Varma, one of our house surgeon. आप सभी छात्रों को इनसे जरूर मिलना चाहिए। He is topper of the college, topper of university and topper of the board. मेरे कहने का मतलब यह है कि ये सेंट पैट्रिक के उन कुछ छात्रों में से एक हैं जिनका ट्रैक रिकॉर्ड बहुत ही उम्दा है, लेकिन एंगर मैनेजमेंट में शून्य। He is a classic example आप सबके लिए। मेडिकल प्रोफेशन में जो इंसान गुस्से को कंट्रोल नहीं कर सकता वो एक सर्जिकल ब्लेड की तरह मर्डरर के समान है। चीजों को नापसंद करना, गुस्सा करना, रश ऑफ ब्लड, एड्रेनलिन, ये सब कुछ एक आम इंसान के लिए स्वाभाविक बात है। लेकिन जब आप इन सब चीजों को इग्नोर करोगे तभी आप पेशेंट को बचा पाओगे, और अगर आप ऐसा नहीं कर पाओगे तो यह डिग्री बेकार है। एकेडमी में कम मार्क्स बर्दाश्त किया जा सकता है, लेकिन अगर गुस्से को कंट्रोल नहीं कर पाओगे तो उसे बर्दाश्त नहीं किया जा सकता।
सर पूरे मैच का वीडियो है सर, अगर आप कहें तो मैं दिखा सकता हूं। एक्चुअली उसमें इसकी कोई गलती नहीं है।
मैं इस बारे में कोई बात नहीं करना चाहता और ना ही मैं कुछ देखना चाहता हूं। Get out.
ये तो चुप कर यार। आप बोलिए sir.
Aditya, I am very disappointed with you Aditya. क्या तुमने कॉलेज के रेपुटेशन के बारे में सोचा? ठीक है, तुम स्पोर्ट्स बोर्ड को एक माफी की चिट्ठी लिख कर दो और एक चिट्ठी इस कॉलेज के लिए भी मेरे एड्रेस पर भेजो, और मैं उनकी फोटोकॉपीज देखना चाहता हूं तुम्हारे सिग्नेचर के साथ नोटिस बोर्ड पर। तुम्हें एक महीने के लिए सस्पेंड किया जाता है। तुम अगर चाहो तो कॉलेज छोड़कर जा सकते हो।
Football is a violent sport sir. इस गेम का ऑब्जेक्टिव है ओपोनेंट की गोल पोस्ट में गोल करना और ओपोनेंट को हम पर गोल करने से रोकना। That's the football I know.
तुम मुझे रूल्स सिखा रहे हो?
नहीं सर, मैं तो रिजर्वेशन बता रहा हूं, आप सुनेंगे सर? इस गेम में ब्लडी सेल्फ रिस्पेक्ट है, एक जंग जैसी वॉर लाइक फील होती है इसमें, और उस फीलिंग की वजह है ये कॉलेज। मैंने कॉलेज के बारे में बहुत सोचा सर, बहुत सोचा, और इसीलिए मैंने अपने गुस्से को काबू भी किया। लेकिन आंखों के सामने अगर कुछ गलत होगा तो मैं चुप नहीं बैठ सकता सर, वरना मेरा चुप रहना आदत बन जाएगी, सिर्फ ग्राउंड में ही नहीं, लाइफ में भी।
तो तुमने कौन सी आदत डाली है लोगों को मारने की? तुम किसी भी इंसान पर हाथ नहीं उठा सकते।
That fight gave me bloody satisfaction sir. उसके सामने आपके ये प्रिंसिपल्स और चैंपियनशिप खोने का डर, it's nothing. मैं तीन मिनट और टाइम पास करता, फिर फेलिसिटेशन फंक्शन में प्राइज मिलता यहीं पर। But that's not me. मुझे इसकी जरूरत नहीं, कॉलेज को इसकी जरूरत नहीं। And frankly sir, I don't care. मेरी बात सुन पार्थिव, इन्हें वो वीडियो दिखाने की कोई जरूरत नहीं है, वैसे भी उसे देखने का इनका इरादा नहीं है। And I am not a rebel without a cause sir, not a murderer with a hand plate. मैं इसी वक्त कॉलेज छोड़ रहा हूं।
तो तुम कॉलेज छोड़कर जा रहे हो? आखिर गुस्से से जीवन में क्या हासिल करना चाहते हो तुम?
आप समझ नहीं पाएंगे सर, आप इस कॉलेज के डीन हैं, an employee doing his duty. मैं इस कॉलेज का स्टूडेंट हूं, ये मेरा कॉलेज है।
Show some bloody respect of the champion.
Hello ma'am.
So you prepare to leave the college?
Yes ma'am.
Aditya, क्या ये सच में ज़रूरी है? Can't you write an apology? ठीक है, एन ओ सी पेपर्स रेडी हैं, डीन से जाकर साइन करवा लो। ओह, डीन पेरेंट्स के साथ मीटिंग में है, तुम्हें दो घंटे वेट करना पड़ेगा। All right.
अरे पूरा यकीन है वो सलमा थी।
सही यार, क्या करोगे? हाँ
चल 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 निकलते।
Pink churidar and lady gang. चाय।
Good morning sir. भाई, पिंक कलर चूड़ीदार वाली लड़की को देखा? वही है वो। बहुत सुंदर है ना?
लगता है वो लड़की एम्बैरेसिंग फील कर रही है यार।
ए, तुझे देखकर ऑलरेडी एम्बेरस है, चल निकल।
क्या यार, बंक क्या?
चल यही क्लास है। ए जाना। कौन सी लड़की है?
वो पिंक कलर के ड्रेस वाली लड़की को देख रही हो ना, वही है।
हम्म,
हम्म, <laughs> क्यूट है ना?
ए बच्ची, चलो उठ जा। नाम क्या है तेरा?
Meera.
Full name?
Meera Shetty.
Shetty, Mangalore.
Settle in Chennai, but she is from Puttur, thirty kilometre from here.
Hmm, oh.
ए,
नाम क्या बताया?
हम्म,
ए बच्ची, सर नाम पूछ रहे हैं ना, तो बता।
मीरा।
अच्छी है ना? ये भी लट्टू हो गया था इस पे।
हाँ अच्छी है।
हाँ। <laughs>
हाँ पापा।
आदित्य, हमारे मैनेजर सुंदर है ना, उनकी कजिन डॉटर ने तुम्हारे कॉलेज में ज्वाइन किया है।
हाँ,
हाँ बेटा, और तेरा कॉलेज तो रैगिंग के लिए फेमस है ना?
हमारे कॉलेज में? तो उन्हें डर लग रहा है।
हाँ बेटा, वो बहुत डरे हुए हैं, इसीलिए उन्होंने मुझे फोन करने के लिए कहा है।
ठीक है, मैं देख लूंगा।
हाँ एक मिनट।
पापा, फुटबॉल मैच कैसा रहा पूछिए।
अरे हाँ, तेरा भाई पूछ रहा है फुटबॉल मैच में क्या हुआ?
थोड़ी सी लड़ाई हुई, मैंने थोड़ा मारा।
क्या हुआ? ये क्या कह रहा है तू?
एक महीने के लिए सस्पेंड कर दिया।
सस्पेंड कर दिया?
घर पे फॉर्मल लेटर भेज देंगे, इग्नोर कीजिएगा। ओके?
ठीक है।
आदि, क्लासरूम में जाकर जो सीन क्रिएट किया ना, लगता है उस लड़की ने अपने पिता से शिकायत कर दी है। वो आदमी ओ पी डी में चला गया और Adithya Varma कौन है, Adithya Varma कौन है बकवास कर रहा है वो।
हाँ तो
तू ऑलरेडी सस्पेंड है यार, तुझे सच में ये सब चाहिए यार? डिग्री खत्म करना ही अपने आप में सरदर्द है यार।
ए, वो क्या है रे?
हाँ आदि, उसने तुम्हें देखा नहीं है, तो चुपचाप यहाँ से निकल जा।
ये लड़की पागल है क्या? व्हाट्सएप पे लोकेशन शेयर किया हो, ऐसे अपने बाप को लेकर यहां आ गई। ए,
मैं Adithya Varma हूँ।
डॉक्टर होकर स्मोक करते हो,
Six ninety carcinogenic agents, four cancer factors, forty C O P D diseases मैं जानता हूँ, पर स्मोक करता हूँ, आदत है।
तुम्हारे पापा इस बारे में जानते हैं?
नहीं जानते, लेकिन वो पूछेंगे तो झूठ नहीं कहूँगा।
Okay, I am Manohar Shetty, तुम्हारे फादर के मैनेजर सुंदर, उनका first cousin.
Oh uncle, shit, I am so sorry. या या पापा ने बताया था आपके बारे में, ख्याल रखने को कहा था।
She is my daughter Meera Shetty.
Hi Meera.
एक ब्रदर की तरह इसकी देखभाल करना।
No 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 no, I can't be a brother. मेरी कोई सिस्टर नहीं है तो मुझे नहीं पता वो इमोशन कैसा होता है। uh, अधिकार जमा कर इसे मार सकता हूँ अगर इसने कम मार्क्स लाए। She will be a junior, I will be a senior. Okay.
Kota से आई हो?
Rank holder.
ओह,
तुम किस कोटे से हो? मैनेजमेंट कोटे से ना?
के सेट में सेवनटीन्थ रैंक।
ओह।
एम सेट में ट्वेंटी सिक्स्थ। मैंगलोर बहुत पसंद है, इसीलिए ये कॉलेज सेलेक्ट किया मैंने। ओके अंकल, तो फिर मैं चलता हूँ। You take care. आपसे मिलके अच्छा लगा। I will see you. Bye Meera.
चलो चलते हैं।
अंकल don't worry, मैं संभाल लूंगा।
हम्म।
नो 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 नो, ऐसे स्टार्ट नहीं होता, हाँ से स्टार्ट होता है ये गाना।
ए, वो इधर आ रहा है क्या?
हर घड़ी हर घड़ी बदल रही है रूप जिंदगी, छाँव है कभी कभी है धूप जिंदगी, हर पल यहाँ
हर पल यहाँ
जी भर जियो जो है समा। अरे ये कहाँ जा रही है?
पता नहीं।
हे what यार,
अचानक क्यों चली गई?
आदित्य सर।
क्या?
वो देख।
अरे हाँ सच में।
चलो चलो देखते हैं।
यहाँ का कैंपस कैसा है?
अच्छा है।
खाना वाना ठीक है?
अच्छा है।
Good good. Hostel अच्छा है?
हम्म।
अंताक्षरी खेल रही थी?
हाँ।
तुम्हारे पापा चले गए?
हम्म।
किसी ने नहीं देखा।
क्या? किसी ने भी नहीं देखा? ए, हम लोगों ने भी नहीं देखा।
जाओ अंताक्षरी खेलो।
सही जा रहा है यार। सुबह मिला, शाम को मामला fit।
Good morning sir. Meera, you go back.
मीरा, ये नॉर्मल डिग्री नहीं है, एम बी बी एस है। कॉलेज में ज्वाइन होते ही यहां से तैयार होना चाहिए कि हम डॉक्टर बनने वाले हैं। और वहां क्या कर रही हो तुम? Focus on the board. Back. You. You see these fat chicks? They're like teddy bears. वो काफ़ी वार्म होती हैं, काफ़ी लॉयल होती हैं। नॉर्मली दो लड़कियां अच्छी दोस्त नहीं बन सकती, पर एक खूबसूरत लड़की और एक मोटी लड़की, good looking chick and a fat chick, deadly combination. Trust me, this friendship will work. तुम्हारा नाम क्या?
रागिनी।
रागिनी। मीरा, मीरा, रागिनी, फ्रेंड्स बन जाओ, ओके? मैं हॉस्टल में बात कर लूँगा, रूममेट्स बन जाओगी, ओके?
हम्म हम्म।
आज कौन सी क्लास है?
प्रभाकर सर की एनाटॉमी,
टॉपिक क्या है?
हैंड,
ठीक है, मेरे साथ आओ। मैं मास्टर्स के लिए प्रिपेयर कर रहा हूँ तो तुम्हें बता दूंगा और खुद भी रिवाइज कर लूँगा। कम। What? Meera, आज का टॉपिक क्या है? क्या हुआ मीरा?
Upper thorax.
Okay.
What to tell you, oh my.
चल पकाना बंद कर अब।
पार्थिव, फिर से कॉल करके देखना।
क्या प्रॉब्लम है तुझे? थोड़ा सा भी सब्र नहीं है क्या? तूने जन्म लिया है या कूदी मार के आया है?
ए, एक बार ट्राई करना, शायद जवाब दे देगी। करके तो देख।
ये मैंने उसे फोन किया था लेकिन फोन नहीं उठाया। ये देख,
क्यों नहीं उठा रही है यार?
ये ले, फोन करके खुद ही पूछ ले।
अरे वैसे नहीं यार, अगर वो निकल गए होंगे तो पाँच दस मिनट में पहुंच जाना चाहिए ना।
ए, मैंने तेरा नाम लेके फर्स्ट स्टेप तो क्लियर कर दिया, कोई भी उसके पास में नहीं जाएगा। अब तू भी परेशान मत कर। ए, उस लड़की को सबसे पहले कलर तू ही लगाएगा।
ये सरप्राइज था तेरे लिए, लेकिन तूने टॉर्चर किया ना इसलिए।
ए फटेला ढोल, तूने सब बता दिया क्या?
ए, मेरे सर पे बैठ करके मुझसे सवाल पूछ रहा था। सात बियर पी चुका हूं लेकिन बिल्कुल नहीं चढ़ रही है। Bloody question bank.
तुझे चोट कैसे लगी?
अरे यार जस्ट छोटी सी चोट है, बियर चाहिए क्या?
कहीं घुसा दी होगी।
अरे दरवाजे से टकरा गया था।
उस दरवाजे का साइज पांच फीट और दो इंच होगा। हाँ, शॉर्ट हेयर, एक जीन्स के साथ सात बार कुर्ती बदलती है।
आदि, अभी गर्ल्स हॉस्टल से आ रहा हूँ। मैंने मीरा को देखा, वो वाइट ड्रेस में, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अच्छी बात यह है कि पूरा सिस्टम हमारे कंट्रोल में।
ठीक है, मैं उसके हॉस्टल जाकर आता हूँ।
तू जा मेरे बाप।
Hey Raghav sir.
हाँ
Hey Adi, how are you man?
What's up sir? Good to see you.
sir, Raghav sir.
Hey Parthiv, तू तो पूरी तरह बदल गया, कैसा है तू?
I am good sir.
Hi Tarun, how are you?
Hi sir.
Happy Holi sir.
Happy Holi.
Sir, smoke?
हाँ thank you.
बहुत दिन हो गया ना।
और कैसा चल रहा है?
I am okay sir.
उस डीन ने बिना गलती के ही तुझे कॉलेज से निकाल दिया यार।
क्यों sir?
I have no idea. वो स्पोर्टी अभी बेंगलुरु में रहता है, मैं अभी उसके टच में नहीं हूँ। I don't know what's happening man. और कितने महीने तक तू ऐसे रहने वाला है?
One second sir.
या
हेलो. तू क्या बोल रहा है कमीने? कौन है वो? ए, कौन है वो?
आदि
तू वहीं रुक, मैं आ रहा हूं।
अरे ओ गॉड, आदित्य सर,
क्या हुआ? ये ऐसे क्यों गुस्से में आ रहे हैं?
अरे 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 क्या कर रही है? अरे ए
पता नहीं।
रुकना यार, क्या हो गया पता नहीं।
कोई बात नहीं, idiots. Don't cry, don't cry please. Aadi sir.
इतनी सी बात के लिए रो क्यों रही हो? हुँ? जाओ नहा लो, बाहर चलते हैं।
सर,
दूसरे कॉलेज के लड़के कैंपस में आए, तुम क्या उखाड़ रहे थे?
एक्चुअली सर वो लोग पूरे छह लोग थे
छह लोग थे। बोलना!
सर। उस दिन फुटबॉल मैच में जो झगड़ा हुआ था ना, उसी कॉलेज के लड़के आए थे सर। उन्होंने पूछा Adithya Varma की गर्लफ्रेंड कौन है। पता चलने के बाद गलत जगह पे कलर लगाया सर।
मुझे बताओ कहां कहां पर रंग लगाया?
सर यहाँ पे और यहाँ पे भी सर।
समर! समर बाहर आओ!
समर!
हे, देखो कौन आया है, बेसबॉल बल्ले के साथ फुटबॉल चैंपियन। चल आजा आजा।
आ गया।
ए, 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 क्या कर रहा है?
ए, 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 आदि, आदि,
आदि, आदि,
उसे हाथ लगा, छू कर दिखाना उसे, अब छू के दिखा।
क्या कर रहा है? आदि, आदि,
काट दूंगा तुझे, काट दूंगा।
आदि, आदि बात सुन,
छोड़ दे, छोड़ दे उसे।
तूने देखा नहीं इसने उसे कहां कहां छुआ, तूने देखा नहीं।
आदि, आदि प्लीज, आदि कूल डाउन।
तेरे घर पे घुस के तेरी मां बहन को रंग लगाऊंगा तो चलेगा, चलेगा कमीने।
आदि, आदि प्लीज, आदि उसे और मारोगे तो वो मर जाएगा।
रिलैक्स आदि।
जब हम यहाँ हैं तो ये हालत है, छह महीने बाद हम नहीं होंगे तो क्या हालत होगी? इसकी देखभाल कौन करेगा? इस बात की कौन गारंटी देगा कि ये सब दोबारा नहीं होगा? हे कमीने, इसे देनी होगी गारंटी।
आदि, आदि,
देना गारंटी दे कमीने। बोल मीरा के साथ दोबारा ऐसा नहीं होगा।
तेरे कमीने।
Calm down, Adi. Relax. Adi, Adi.
ए, आदि,
ए, आदि,
आदि, ठीक हो यार।
आदि।
अरे यार, ये फिर कुछ तो
लाइटर।
ये ले।
हे समर, मुझे वो लड़की बहुत पसंद है। We live in a physically growing world. और मैंने यहाँ पे सिर्फ एक बात सीखी है कि हम सब पर किसी एक इंसान का सबसे खास असर होता है। मेरे लिए वो इंसान ये लड़की है। इसे कुछ हुआ ना तो I'll be the most affected, you understand? Hey Samar, तूने जो किया वो गलत था। Promise me right now, I have no bloody patience. Promise me right now, promise me now. तू ऐसा फिर से नहीं करेगा।
Okay, don't cry. It's okay, शांत हो जाओ।
Promise me right now.
Promise यार, ऐसी नौबत फिर नहीं आएगी। हाँ? और अब भाड़ में जाओ तुम, तुम और तुम भी।
इंट्रो अटेंड नहीं करेगा तो ऐसा ही होगा ना माँ। माँ बहुत लूज तक छोड़ रहा है माँ, उसकी बात सुनती ना तो आप खुद उसे शर्ट पकड़कर मार देती। क्या? आ, नहीं माँ, नहीं नहीं, एक ठीक है, क्लिनिक में जाकर बात करता हूँ, बाय। हाँ। कंपेयरिंग एफिशिएंसी ऑफ मेंटल, भाई तू इस मूड में डिशेस लिख रहा है क्या? कमाल कर रहा है यार।
इस मूड में ही ब्रेन शार्प होता है।
ए, उन मछलियों को तूने बोतल में क्यों रखा है रे?
मेरा पड़ोसी पीटर है ना, वो इन्हें छोड़कर चला गया। पूरी रात ये लोग मुझे सोने ही नहीं दे रहे थे, बार बार टक्का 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 कर रहे, तो इन्हें अलग अलग बॉटल में रख दिया। देख रहा है क्या कमाल का आइडिया है। अब क्या करेंगे? देख यार, जिस दुनिया में हम खुश नहीं वहां कोई और खुश नहीं होना चाहिए, समझा?
अरे ये बोतल गिर गई, अब क्या करूं?
क्या हुआ? इसकी तो
अरे
ए, ए,
अरे रे,
ए आदि रुक जा रे, आदि,
बाप रे,
रुक।
ए आदि, आदि क्या कर रहा है? ए, ए आदि रुक जा, ए आदि पागल है क्या? छोड़ आदि।
अरे रे, अरे बाप रे।
ए तू पागल है क्या? तू उसे मारने के लिए जा रहा था?
उसका दिमाग खराब है क्या? दस ग्लास तोड़ चुकी है वो, मेरा गोल्डन ड्रॉप ग्लास।
ए, इसलिए तू उसको मारेगा? सिटी में उनका भी गैंग होता है पता है, आ जाएगी ना तो पूरी इज्जत उतार देगी। तू भी ना एक नंबर का पागल है।
कितनी बार समझाऊं उसे, जब देखो ग्लास तोड़।
हट जा। क्या हुआ? टांके लगा रही है?
हाँ।
उम्र क्या है इसकी?
नाइनटीन।
तो टांके लगाने की क्या जरूरत है?
ए,
इस उम्र में बॉडी सेल्फ हील नहीं करती क्या? तमाशा देख रहे हो, बता नहीं सकते क्या?
अरे यार अभी अभी तो आए हैं यार।
इडियट्स। एम बी बी एस खत्म होने से पहले सर्जरी करने की खुजली आ रही है। ये गिनी पिग है तुम्हारी? हाँ, पढ़ाई की है या कॉपी करके पास हुए हो? चलो उठ। कॉटन।
यार डीपली कट गया है, काफी ब्लीडिंग हुई है।
ए, सब बुक्स के हिसाब से नहीं होता, बेसिक फर्स्ट एड से ठीक हो जाएगी। थोड़ा दर्द होगा लेकिन मेरे लिए सह लो। ओके? बिना चप्पल के कहाँ घूम रही थी?
जाकर बात कर यार।
ए, जाके एक व्हीलचेयर लेकर आ।
पूछूंगा तो बताएगा क्या?
मीरा को बीच हाउस लेकर जाएंगे।
ओ हाँ हाँ।
उसका कट काफी डीप है तो हॉस्टल में रहना उसके लिए मुश्किल हो जाएगा, बेचारी बच्ची।
ए, वो कोई छोटी बच्ची है क्या? ए, कुछ बड़ा प्लान कर रहा है, सीरियसली बात करते हैं ना।
ए, इंटरनल्स आ रहे हैं, वो पढ़ाई कैसे करेगी? हाँ, मुझे कॉलेज से सस्पेंड किया, मैं खाली हूँ और मैं उसका लोकल गार्डियन भी हूँ।
हम्म ओ हाँ सही है।
ओह
उसके पापा ने कहा था मैं उसका ख्याल रखूँ।
कितनी बड़ी बड़ी बातें करने लग गया है तू। उसके पापा ने कहा था कि उसके भाई की तरह ख्याल रखना, ऐसे उसकी बॉडी पर चित्र बनाने के लिए नहीं कहा।
तू जाके व्हीलचेयर लेकर आएगा
अब तू कहाँ जा रहा है यार?
गर्ल्स हॉस्टल में।
लेकिन तू वहां पर क्यों जा रहा है?
जूनियर हॉस्टल में बियर की बोतल कहाँ से आई?
सर।
तुम सब बियर पीती हो क्या? हाँ,
नहीं सर।
तो मीरा का पैर बियर बॉटल से कैसे कटा है? जाओ बैग में मीरा के कपड़े भर के लाओ।
Okay sir.
Warden नहीं है क्या?
नहीं सर।
वो आएगी तो बताना मीरा लोकल गार्डियन के घर गई है।
हम्म।
नाइट ड्रेस वगैरह रख दिया?
ऊपर है। हाँ, अब
वो
वो दोनों भी।
so the upper bones in the body.
हाँ चलते हैं।
ए, अंदर मत आओ, मीरा अंदर।
वो मैंने बोल दिया था, चलेगा।
हाँ हाँ, ओ चलो वापस चलते हैं।
thanks. नहीं, उधर भी मत जाना, मीरा के कपड़े वहां सूख रहे हैं।
ए, उधर मेरे कपड़े भी सूख रहे हैं।
नहीं, वो तो मैंने पोटली में बांध कर यहीं कहीं।
क्या मतलब पोटली में बांध के रखा है?
हाँ, तुम लोग कहीं बाहर जाना चाहते हो?
नहीं।
अच्छा, फिल्म देखने जाना है।
हाँ जा रहे जा रहे।
तुम्हें पैसे चाहिए?
नहीं, जरूरत होगी तो हम खुद भीख मांग लेंगे।
चलो ठीक है। कुछ कहा तुम लोगों ने?
हाँ, दरवाजा ठीक से बंद करने को बोला है।
आदि, तुम्हें मेरे बारे में सबसे ज़्यादा क्या पसंद है?
तुम्हारी सांस लेने की स्टाइल मुझे पसंद है। I like the way you breathe.
ये तुम्हारा ब्रश है?
या क्या देख रहा है? हम्म,
मुझे पता है यह लड़की हमेशा यहीं रहने वाली है। अगर तू हमें रोज पार्क या फिल्म जाने के लिए कहेगा तो ऐसे कैसे चलेगा? मेरी बात समझ में आ रही है ना?
ठीक है, तू और तरुण कैंपस में शिफ्ट हो जा।
हाँ, इसमें तू भी कम नहीं है। ए, मैं भी यहाँ पर रेंट देता हूँ। हाँ।
चल जाना यार। मीरा, क्या हुआ?
आज मेरा बर्थडे है।
Hey, happy birthday.
Thank you,
Happy birthday Meera.
Uh uh happy birthday baby.
thank you, thank you.
Happy birthday.
तुझे ये सारी बुक चाहिए ना?
तरुण यहाँ, इसमें तेरी बुक्स हैं, इसमें तेरे कपड़े और उसमें तेरे गैजेट्स हैं। और कुछ तो बचा नहीं है ना?
हम्म ठीक है।
मीरा, तुम्हारी एग्जाम्स तो खत्म हो गए ना? तुम अभी तक निकली नहीं?
ए, हम लोग परसों जा रहे हैं, तूने अब तक अपना सामान पैक नहीं किया?
कल कर लूंगा यार।
आदि, मैं दो दिन और यहाँ रह सकती हूँ।
बेबी, ये सब गुड बाय गुड बाय मुझसे नहीं होता। लेकिन अगर तुम मैंगलोर में ही रहोगी तो मैं ये जगह नहीं छोड़ पाऊंगा। तुम कल चली जाओ, ओके?
तुम मसूरी जाओगे और मैं चेन्नई जाऊंगी, पर सेम डे प्लीज बेबी।
तुम समझ क्यों नहीं रही हो? पहले ये सब डिस्कस हो चुका है ना बेबी, फिर अब ये क्यों? हमने टिकट्स बुक कर लिए हैं। तुमने अपना लगेज पैक किया ना? हाँ?
रात बाकी बात बाकी होना है जो
ये बीच हाउस, हमारा time pass, final year housie, Mangalore Saint Patrick's life, कोरी रोटी, फन, जॉली।
हो जाने दो, सोचो ना देखो तो देखो हाँ
आज से ये सब खत्म हो जाएगा यार।
ए, क्या खत्म हो गया?
जाने जा,
खत्म हो गया जैसे यहाँ कोई मर गया हो। क्या खत्म हो गया? वो यू के जा रहा है, मैं मसूरी जा रहा हूँ, तू खुद का एक क्लिनिक शुरू करने वाला है। देखते हैं तीन साल में कौन कहाँ रहेगा। जब देखो तब नॉस्टैल्जिया की बातें करके पकाता है।
तुझे क्या कमी है?
Hey guys, guess what? अपने राघव सर स्फूर्ति का वीडियो अपने कॉलेज में बहुत वायरल हो गया है।
Thank you
तुम लोगों ने देखा?
कैसा वीडियो?
ए, वही होगा जिसमें दोनों लॉन्ग ड्राइव पर गए थे, जिसमें दोनों लगातार एक दूसरे को किस भी कर रहे थे। उसके बाद भी उन दोनों का कंसंट्रेशन मिस नहीं हुआ।
उनका कंसंट्रेशन किस में नहीं था, सिर्फ बाइक में था। बेबी तुम गुस्सा मत होना, क्या मैं दो और दिन यहाँ रह सकती हूँ? Baby please.
baby, let's kiss tonight.
hmm,
क्या कहा?
क्या कहा?
किस?
I am serious.
किस?
ए तरुण, मेरी बात मान, फंस मत जाना, रहने दे।
मैंने कभी तुम्हें बेबी कहकर बुलाया है क्या?
अरे वो फुल फॉर्म में
आ, आ,
अपना पहला कदम बढ़ाओ। ए, उसे किस करो। अपना पहला कदम बढ़ाओ।
आदि, आदि तुम सुन रहे हो ना? बेबी, बेबी लिसन, बेबी सुनो ना, सिर्फ टू डेज प्लीज।
हे, मैंने तुम्हें एक बार कहा तो समझ में नहीं आता क्या? दो दिन से टू डेज टू डेज करके इरिटेट कर रही हो। मैं मर गया हूं क्या? बेबी, ऐसा क्या हो गया बेबी? इसके बेबी बेबी इसके लिए कोई रोता है क्या? यहां देखो, don't cry baby, I am sorry, I am sorry babe. Oh God,
Hey,
Meera तुम पागल हो गई हो। इतनी दूर कैसे पहुंची? हाँ बस बेबी, हमें दूर हुए फिफ्टीन डेज भी नहीं हुए हैं।
बस में
Why would you do?
मुझे तो ऐसा लग रहा है कि फिफ्टीन इयर्स हो गए हैं। I missed you.
Hey,
Congratulations doctor Meera.
thanks.
तो ये तुम्हारा घर है? बहुत अच्छा है।
बाद में आता हूँ ना माँ।
Come inside. ए आदि, ये मेरा भाई है Mithun.
Hey Aditya.
Mithun Shetty. Aditya what?
Mithun, behave.
Yeah yeah.
माँ, ये Adi, my sister.
Hello aunty. Hi
Hello.
aunty, मुझे आपसे और अंकल से कुछ बात करनी है। Is uncle here?
He's gone out. Any time he will be back.
Okay. In the mean time क्या मैं मीरा को अपने साथ ले जाऊं? एक्चुअली मेरे भाई की परसों शादी है और घर पर फंक्शंस चल रहे हैं, तो इसीलिए इसे ले जाना था। हम एक घंटे में वापस आ जाएंगे।
Congratulations. पर हम ऐसा नहीं कर सकते। इसके पापा के आने के बाद ही मैं आपको बता सकती हूँ। आपको वेट करना होगा। क्या आप चाय या कॉफ़ी लेना चाहेंगे?
No, I am all right aunty, thank you.
Missing me? I am missing you so much.
Meera,
Meera, डरने की जरूरत नहीं है, I got this. Uncle, मैं इस बारे में आपसे।
पापा,
कमीने, तुझे कॉलेज में देखकर ही मैं समझ गया था कि एक नंबर का आवारा है तू।
अंकल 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 एक मिनट बैठकर बात। अंकल मेरी बात तो सुनिए।
चल
पापा मेरी बात तो सुनिए। पापा
अंकल हम बैठकर बात
मुंह बंद कर
प्लीज सुनिए।
कर सकते।
अपना, चल।
पापा,
अंकल अंकल आप क्या कर रहे हैं? मेरी बात तो सुनिए, मैं समझाने की
दोबारा अगर मेरे घर में कदम रखा ना तो हाथ पैर काट दूंगा तेरे
आप
कोशिश कर रहा हूं।
मैं।
गलत समझ रहे हैं।
अंकल हम बैठ के बात।
पापा, पापा,
अंकल प्लीज,
अरे क्या हुआ?
पापा प्लीज, पापा,
सुनिए तो।
पापा,
चल भाग बेशरम।
पापा।
ये क्या कर रहे हैं आप?
मैं आपका दामाद होता तो भी ऐसा ही बर्ताव करता है।
तुम्हारे जैसे लड़के को अपनी बेटी कभी नहीं दूंगा।
मीरा, मैं उनसे बात करूं या चला जाऊं?
Meera, go inside.
Meera बहुत ही रॉन्ग पर्सपेक्टिव से देख रहे हैं तुम्हारे पापा। बैठकर एक्सप्लेन करो उन्हें। We are not bloody teenagers. Talk to him like a woman.
Meera, go inside. Go.
रोक रे। हम्म, मीरा के टेरेस पे तेरे को क्या काम है? इधर उधर क्या देख रहा है, इधर देखना।
ए,
आ
तू मेरा साला है यार, मुझे तेरी बहन से प्यार है, समझ गया ना? We are like family now bro. Go put some sense in your father's head. तू भी बिल्कुल अपनी बहन पे गया। छी। कौन से क्लास में है तू?
Tenth standard.
ये सब बकवास बंद कर दे और ज़रा पढ़ाई पर ध्यान दे, समझा?
हम्म
समझा ना?
हम्म
ये लोग तेरी क्लास लेने क्यों आए हैं?
मैंने कहा पार्टी दूंगा।
पार्टी देगा।
बता दिया कमीने ने।
हम्म पार्टी। ये ले। ए, जाके पापा को बोल मैंने तुझे भी किस किया।
क्या हुआ आदित्य?
पापा मैंने आपको बताया नहीं, बट there's this girl, बताने ही वाला था कि
Just tell me what happened.
हाँ वही पापा, मीरा नाम की लड़की है। I really love her. छः महीने से उसे देखा नहीं था, तो उसके घर पे गया, उसके टेरेस पर था। We were we were in a private space. Suddenly उसके पापा आ गए, उन्होंने सिचुएशन को समझा नहीं।
ये कैसी बातें कर रहा है, मेरी कुछ समझ में नहीं आ रहा। ये सब करने की क्या जरूरत थी?
पापा प्लीज।
पापा we were meeting after six months.
Meeting for what?
वही बता रहा हूँ पापा, हम प्राइवेट स्पेस में थे, टेरेस के कॉर्नर में थे। सडनली उस तरफ से उसके पापा आ गए, उन्होंने कुछ देखा, कुछ समझा और फिर वो,
नहीं, तू पहले ये बता, ये प्राइवेट स्पेस क्या होता है?
अरे यार तू इन्हें समझाना प्राइवेट स्पेस।
ए, ये तू क्या बोल रहा है आदि?
बता ना, क्या है वो?
आपकी शादी हुई तब आपकी एज क्या थी?
आदि,
मेरी उम्र?
हाँ, what was your age?
पर मेरी उम्र से क्या मतलब है तुझे?
आदित्य क्या?
ए सिड, रुकना यार, शादी हुई थी तब आपकी एज क्या थी?
Twenty three.
Okay, now what's my age?
<laughs> इससे उसका क्या संबंध है?
डैड मेरी एज क्या है? What's my age?
ये क्या है सिद्धार्थ, ये कहना क्या चाह रहा है?
ए सिड, समझाना यार, मेरी उम्र क्या है?
आदि क्या है यार?
मेरी उम्र क्या है डैड?
Twenty five. तेरी उम्र ट्वेंटी फाइव है।
That's it.
That's what.
Now I think you understand what private space means.
पर मेरी समझ में कुछ नहीं आ रहा है।
ए आदित्य क्या है ये?
ये क्या है, इसे बताने को कहना। What's he talking about?
पापा अंदर चल के बात करते हैं, चलिए अंदर चल के बात करते हैं। अब चलिए पापा।
आदित्य उठो बेटा, मेरी बात सुनो। अगर शादी करनी है तो अपने पापा से कहो, पापा मैं शादी करना चाहता हूँ, शादी करा दो। खुद ही शादी की बात करोगे तो ये अच्छा नहीं है ना, गलत बात है बेटा।
मैं और मीरा हम लोग दोनों प्राइवेट स्पेस में थे। जब ये बात पापा से कही तो वो मुझसे बार बार वही सवाल कर रहे थे, बताओ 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 इसका मतलब क्या है। दादी उनकी समझ में नहीं आ रहा था। He just doesn't understand.
ये क्या कोई समझने की बात है बेटा? प्यार करना हो तो कॉलेज की लाइफ ठीक ठाक लगती है, लेकिन शादी करनी एक अलग ही बात होती है। तुम्हें कई लोगों से मिलना होगा, कई लोग तुम्हें जज करेंगे, कई लोग तुम्हें बताएंगे कि क्या करना है और क्या नहीं। उसके बाद तुम्हें सबकी बातें सुननी पड़ेगी और इतना ही नहीं, तुम्हें डिबेट भी करनी पड़ेगी। लेकिन तुम्हें इससे फर्क नहीं पड़ना चाहिए, तुम्हें एकदम स्टडी रहना होगा, गुस्सा नहीं करना है। That's the great relationship.
आप और दादाजी सेम कास्ट के थे, इसीलिए इजीली वर्कआउट हो गया।
हाँ, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, इतना इजी विजी कुछ भी नहीं था। हम्म, मेरी माँ और मेरी चाची ने मुझे बहुत डांटा था, कहा कि इसे दिल्ली पढ़ाई के लिए भेजा था और देखो क्या हो गया, इसने तो हमारी इज्जत मिट्टी में मिलाकर रख दी। ऐसी और भी बातें कही। ये सब तो कॉमन है, ऐसा हर जगह होता है। When a woman falls in love, her priorities are different.
ठीक है, अगर उन्होंने कहा कि तुम लोगों ने कुछ किया नहीं है तो आप क्या करेंगे?
मैं मनाऊंगी,
और अगर वो किसी भी कीमत पर हरगिज नहीं मानेंगे तो आप क्या करेंगे?
मैं फिर भी मनाने की कोशिश करूंगी।
अरे दादी, मीरा के डैड बहुत गुस्से वाले हैं।
हाँ, वो तुम्हें गुस्से वाले लगते हैं, लेकिन फिर भी वो उस लड़की के पिता हैं। पहले तुम अपने गुस्से को काबू में रखो।
दादी माँ, मीरा,
आ जाओ बेटी, कम। हाँ, इसकी जरूरत नहीं है, बैठ जाओ। <laughs> तुम दोनों की जोड़ी बहुत प्यारी है, चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है। Don't worry, तुम दोनों एक साथ लंबी उम्र तक बहुत खुश रहोगे, ठीक है ना? देख, मुझ पर विश्वास है कि नहीं? ठीक है।
आदि, ये तुम्हारा रूम है?
हमारे बारे में पापा से बात की?
नहीं की।
अच्छा हुआ, बात मत करो, क्योंकि उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा।
क्यों?
बात मत करो।
तुमने मेरे भाई को चूमा?
हाँ चूमा, कहो तो तुम्हारे पापा, माँ और बहन को भी चूमू। समझ में नहीं आ रहा, हंस क्यों रही हो?
Baby,
Hmm
हमारी फर्स्ट नाइट यहीं होगी।
first night, bloody five hundred forty ninth night.
You keep count?
नहीं, ऐसे ही टाइम पास के लिए।
फिर इतना एग्जैक्टली कैसे बता सकते हो? Five hundred forty nine times.
तुम्हें कैसे पता five hundred forty nine correct नहीं है? You keep count baby, let's make it five fifty.
यहाँ
हम्म
अभी?
हाँ, इसमें गलत क्या है? हम्म
पापा, आदि उस लड़की को बहुत पसंद करता है। मैटर कॉम्प्लिकेट होने से पहले खुद उनसे जाकर बात करते हैं।
ये कैसी बातें कर रहा है? दो दिन बाद तेरी शादी है और तू उनसे बात करने के लिए कह रहा है। अगर उससे कोई गलती होती है तो उसका जिम्मेदार वो खुद ही होगा। उसने हमसे पूछकर कुछ नहीं किया, कोई जरूरत नहीं है, उसे खुद ही बात करने दो।
हाय, पापा घर पर है?
वहीं रुक जाओ, अंदर मत आना।
अंकल, उस दिन जो हुआ उसके लिए सॉरी, बट प्लीज़ उसके बेसिस पर हमें जज मत कीजिएगा। मुझे मीरा बहुत पसंद है, मैं इसका बहुत ख्याल रखूंगा। मैंने अपना एम एस पूरा कर लिया है, कहीं भी जॉब करूंगा तो मंथली दो लाख सैलरी मिल जाएगी अंकल। आपसे ज़्यादा अच्छे से इसका ख्याल रखूंगा। I think अगर हमारी फैमिलीज मिलकर बात करेंगी तो you'll have more confidence in the matter.
मुझे पता है कि तुम एक बहुत बड़े अमीर घराने से ताल्लुक रखते हो।
नहीं अंकल, मेरा ये कहने का इरादा नहीं था। Your misunderstanding uncle.
मुझे अच्छी तरह से पता है तुम अपनी अमीरी का घमंड दिखा रहे हो मुझे।
Uncle, I know आपको लग रहा है कि हमारे लिए ये बच्चों का खेल है, बट प्लीज़ अगर आप इन बातों को ज़रा ओपन माइंड रखकर सोचेंगे तो तो शायद आप समझ पाएंगे कि हम दोनों के प्यार में कितनी डेप्थ है।
डेप्थ? ऐसे शब्दों का भी इस्तेमाल करते हो क्या तुम?
पापा please let him finish. पापा
शट अप, तुम अपनी जुबान बंद रखो। इस लड़के को वापस क्यों लेकर आई? एक बार भी अपने परिवार के बारे में नहीं सोचा। अब मेरी बात सुनो, मेरी बेटी की शादी मेरी कास्ट में और मेरे बराबर वाले से होगी, यही मेरा सपना है और यही मेरा सम्मान होगा।
सूची, ये वही है ना?
और सुनो, इससे शादी का सपना अपने मन से निकाल दो।
यहां क्यों आया तू?
प्लीज Please don't.
चल निकल।
Lokesh
सुना नहीं मैंने क्या
ए,
please.
कहा? अब
तुम्हारा दिमाग खराब है क्या? मैं तुमसे कह रहा हूं कि मैं मीरा से प्यार करता हूं और मीरा भी मुझसे प्यार करती है। And this is how you treat me. I'm a bloody surgeon. कोई रास्ते पर चलता फिरता रोमियो नहीं हूं। And who the hell is this guy, Meera?
If this is how it is, if this is how it will be, then I've had enough.
Adi, Adi, Adi please listen.
I'm leaving.
Meera, Meera,
Adi, Adi please listen.
तुम्हें अपने पापा को बताना चाहिए हमारे बीच क्या हुआ था।
क्या हो गया है आदि, तुम ऐसे बातें क्यों कर रहे हो मुझसे?
मैं कोई कवि नहीं हूं जो इनके लिए एक पोएट्री लिख कर दूंगा। वैसे भी इनसे कुछ कहना वेस्ट है। उनके हिसाब से हमारा साथ रहना नामुमकिन है। उन्होंने प्यार किया होता तो समझते हमारे बीच क्या है।
Meera, Meera, this is too much. Just come inside. He's getting our parents involved.
Adi, Adi, Adi please, Adi please please, Adi,
Hey!
Meera,
Adi,
क्या हुआ? ए, कौन है ये? ए, पुलिस को फोन कर। ए, काट दे रे।
चल चलते हैं।
Do I deserve this?
Adi, Adi तुम क्या कह रहे हो, मेरी कुछ समझ नहीं आ रहा। आदि,
मेरे सामने फिल्मी डायलॉग मारोगी ना तो मुंह तोड़ दूंगा। कैसा आदमी है, उसे समझ में नहीं आता क्या? मैं बोलूंगा तो सुनेगा?
Adi, that's my father.
ओह, फिर से कहो, मैंने सुना नहीं। वो कौन है उससे फर्क नहीं पड़ता। Meera, imagine this is not twenty nineteen.
Baby, baby don't, don't.
Imagine करो हम राजाओं के युग में हैं। उन्होंने हमें साथ आने से रोका, इसीलिए मैंने तुम्हारे बाप के खिलाफ जंग छेड़ दी।
Adi,
मैं उन्हें बेड़ियों में बांधकर पिंजरे में कैद कर देता और फिर उनके सामने तुमसे शादी करता Meera, और वो भी ट्रेडिशनल स्टाइल में।
Adi, baby, तुम पागल हो गए हो क्या? Have you completely lost it?
Yes, I've completely bloody lost it. Look at me.
Baby, baby please,
दुनिया में ऐसा कोई नहीं कहता कि मैं तुम्हारे लिए पैदा हुआ हूं और तुम मेरे लिए। लेकिन पता है मुझे क्या लगता है?
baby please,
सिर्फ तुम मेरे लिए नहीं, तुम्हारे माता पिता, उनके माता पिता, दादी दादा, सब के सब, सब के सब मेरे लिए पैदा हुए हैं। To make love, to make babies, so that they can make babies, so that they can make you for me, so that we could bloody meet.
baby, baby
लेकिन यहां पर क्या हुआ? हाँ? Listen to me, मैं तुम्हें छह घंटे का वक्त देता हूं। छह घंटे में डिसाइड करो तुम्हें क्या करना है और फिर मुझे कॉल करो। तुम्हारे साथ रहने के लिए मैं कुछ भी कर सकता हूं मीरा, पर कॉल तभी करना जब तुम मेरे जितनी पागल हो जाओ। कॉल नहीं आया तो you know me.
please Adi, इसे इतना complicated मत बनाओ Please Adi, please Adi,
What complicate man, what complicate? क्या कॉम्प्लिकेट हो गया? What got complicated? हाँ टेल मी। maximum क्या कर सकते हैं? तुम्हारी शादी करवाएंगे ना। गो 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 गो।
baby please,
मैं श्राप देता हूं, अपने कास्ट वाले से शादी कर लो।
Adi, Adi, Adi please, no Adi sorry, please please Adi, Adi ऐसे मुझे छोड़कर मत जाओ आदि,
Meera, let me go, I swear to God. Meera मुझे छोड़ दो मीरा। मीरा देखो देखो, तुम्हारे पापा देख रहे हैं, तुम्हारे पापा देख रहे हैं, पापा देख रहे हैं मीरा, पापा देख रहे हैं तुम्हारे।
आदि, baby,
ओह my God, तुम्हारी परिवार की इज्जत का क्या होगा?
baby,
तुम्हारी कास्ट की इज्जत का क्या होगा? उसे मिट्टी में मिलाओगी?
baby, baby, Adi, Adi, Adi मुझे देखो बेबी, मैं तुम्हें छोड़कर कहीं नहीं जा रही हूँ।
हाँ?
Do you think I can survive without you?
Meera, Mama, there are hundreds and hundreds of mails.
Why don't you open and read it? It's even more fun.
Shameless girl, shut up.
What rubbish is this, Meera?
हाँ, हमने बहुत मजे किए हैं। Clothes off, naked, having sex, hundred and hundreds of times.
Shut up, बेशर्म कहीं की, किस तरह की बातें कर रही है तू?
मीना, उसका मोबाइल ले लो। और लड़के नहीं है क्या?
Aditya, Aditya, Aditya दरवाजा खोल, मीरा आई है। आदित्य, आदित्य दरवाजा खोल, मीरा आई है। आदित्य, मीरा आई है। आदित्य।
लकी है वो। अल्कोहल के साथ मर्फी का कॉम्बिनेशन, आखिर उसकी प्रॉब्लम क्या है?
अब क्या बताऊं सर,
अगर एक पॉइंट भी ज्यादा होता तो कोमा में चला जाता, पता है?
उसके दोपहर तक होश में आने के चांस है क्या सर?
तुम इसे नहीं जानते क्या पार्थिव? उसकी भाई की शादी के लिए क्या?
नहीं, उसकी गर्लफ्रेंड की दोपहर में शादी है।
उसकी गर्लफ्रेंड शादी कर रही है जिसे उस दिन होली में देखा था वो?
हम्म
उसे पता है क्या?
हम्म
छे, हाँ, पूरा शहर गंदा हो रहा है। उस कॉलेज की कोई भी लव स्टोरी सक्सेस नहीं हो रही है। मुश्किल है पार्थिव। वैसे भी वो अगले छत्तीस घंटों तक नहीं उठेगा। उठ जाए तो उसे बता देना। मैं अगर और यहाँ रहूँगा तो मैं पागल हो जाऊंगा। मैं निकलता हूँ, कॉल करना।
I will call you sir.
या ओके।
ओम मंगलम भगवान विष्णु मंगलम करुणाध्वजा मंगलम पुंडरीकाक्षाय मंगलाय तनोहरि। बेटा इसे अपने हाथ में लो, आप भी ले लीजिए, माथे से लगाकर वेदी पर डालिए। शुक्लाम ब्रह्म विचार सार परमामाद्याम जगद व्यापनीम वीणा पुस्तक धारणीम वैदाम जाड्यांधकारापहम हस्ते स्फटिक मालिकाम च ददतीं विद्यां धनं सुंदराम। ओम माधवाय नमः, केशवाय नमः, पृथ्वी देवताभ्यो नमो नमः। सर्वमंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमोस्तुते। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। ब्रह्मा मुरारी त्रिपुरांतकारी भानु शशि भूमिसुतो बुधश्च गुरुश्च शुक्रः शनि राहु केतवः सर्वे ग्रहाः शांतिकरा भवन्तु।
कितने महान डॉक्टर हो तुम।
शादी संपन्न हुई।
दादी माँ,
पहले उस चीज को फेंक दो। इसका हाथ इसके सीने पर है, अभी इसकी दादी जिंदा है। Parthiv, call Meera, I would like to talk to her.
दादी माँ दरअसल आज दोपहर को उसकी शादी हो रही है।
शादी है? क्या इसको पता है?
इसे पता होता तो ये यहां थोड़ी होता।
कल ही तो मैंने उनसे कहा था कि ऐसा वैसा कुछ भी नहीं होगा, सब ठीक हो जाएगा। इतनी जल्दी शादी कैसे?
अरे दीदी क्या हुआ, इसे ऐसे क्यों सोया है?
चले जाओ यहां से। चले आते हैं।
ओम सर्वशक्तये नमो नमः, सर्वकाले नमो नमः, परमेश्वराय नमो नमः। ओम भूदेवाय नमो नमः, गृह देवताभ्यो नमो नमः।
जूस पी लीजिए।
ए, मुझे डायपर किसने पहनाया?
ओम पितृदेवाय समर्पयामि। या देवी सर्वभूतेषु बुद्धिरूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। या देवी सर्वभूतेषु लक्ष्मीरूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो।
ए, सिगरेट देना।
इसे निकालना।
ए, ये ऐसे नहीं निकलेगा, इसे दो मिनट पानी में भिगो तभी निकलता है। ए ए ए क्या कर रहा है? तुझे जरा भी सब्र नहीं है क्या? अगर उस दिन पांच मिनट भी सब्र रखा होता ना तो कम से कम तुम्हारे बीच कुछ बात तो होती।
क्यों हमारे बीच बात नहीं हुई, इसका दुख हो रहा है तुझे?
नहीं यार, शादी के बारे में बताया।
सेट है यार, करने दे, शादी करके मरने दे। तुझे लगता है अगर उसकी शादी हो जाएगी तो मेरी फीलिंग्स बदल जाएंगी?
वो करने वाली नहीं है, कर चुकी है। सच कह रहा हूं, कल दोपहर को उसकी शादी हो गई। ए आदि, तू कहां जा रहा है? अब तू कुछ नहीं कर सकता।
ओम गं गं गणपतये नमः, श्री गणेशाय नमः।
आपने मुझसे कहा था ना कि सब कुछ ठीक हो जाएगा।
आदित्य,
ए आदि, ए
कहाँ गया होगा?
पंडित जी आप शुरू कीजिए।
आदि, ये आदि, ये आदि इधर देख। आदि गाड़ी में बैठना। ये आदि मेरी बात सुनना। ए, ए सुनना, अगर वहां गए तो।
तू चुप कर यार।
अरे अगर वहां गए तो बहुत प्रॉब्लम होगी भाई। ए, ए, ए आदि क्या कर रहा है?
Meera, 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 get up! I don't accept this bloody marriage. Just get up right now.
Adi,
Get up right now. How can you just sit there, Meera?
मेरी बात सुनो बेटा।
मीरा मेरे साथ चलो।
आदि सुनो।
ये घर में कैसे आया मेरे? इसे बाहर निकालो।
मीरा क्या कर रही हो तुम? उठो मीरा।
निकालो बाहर।
मीरा, मीरा को लेकर जाऊंगा। मीरा उठो मीरा, मीरा मेरा साथ चलो। मीरा
मारो इस कमीने को, और मारो। आज के बाद ये मेरे घर में नहीं आना चाहिए। हड्डी पसली एक कर दो इसकी।
छोड़िए सर, छोड़िए छोड़िए सर, उसे छोड़े। अरे क्या कर रहे हैं आप? सर सर इनको रोक लीजिए सर, वो मर जाएगा बेचारा। सर सर प्लीज उसे रोक लीजिए सर।
मीरा
तुम्हारी तो मैं अभी बताता हूँ। अगर मारना बंद नहीं किया ना तो इस बुड्ढे का सिर फोड़ दूंगा।
ए, रुको, जाओ यहां से, चलो सब लोग अंदर जाओ, जाओ।
आदि, आदि, ए, ए आदि, आदि उठ, चल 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 आदि चल यहां से।
मीरा
चल आदि, आदि चल, आदि, आदि चल यहां से।
मी,
आदि, आदि चल मेरे साथ।
मीरा, मीरा बाहर आओ मीरा प्लीज।
ये ले।
हे पार्थिव, ये शादी एक्चुअली इतनी पावरफुल होती है, हम इसके बारे में कुछ कर नहीं सकते, कुछ नहीं कर सकते क्या? अब बस चुप रहना चाहिए क्या? मैं दो दिन बेहोश क्या रहा, उसने शादी कर ली यार। हाँ? जब उसे शादी नहीं करनी है तो मजबूर कैसे कर सकते हैं? I don't understand, तू क्या बोल रहा है यार? अब मैं क्या करूं?
उसके घर इतना बड़ा झगड़ा हुआ, उसने एक बार भी पलट कर नहीं देखा।
नहीं यार, कुछ, कुछ
ये सब आसानी से गिव अप कर देते हैं।
नहीं यार, शायद वहां मंत्र चल रहे थे तो उसे सुनाई नहीं दिया होगा।
ठीक है, अब तू क्या करना चाहता है?
देख, वो मेरी मीरा है। ठीक है, चल उसके घर जाते हैं।
ये आदि नहीं, पागल है क्या, रहने दे।
चल निकल। मीरा, मीरा घर से बाहर निकलो। Meera, Meera, just get out of the house. Meera, I can't take this anymore. Get out of the house.
इसे ऐसे छोड़ना ठीक नहीं है। पुलिस स्टेशन में फोन करके पुलिस को यहां आने के लिए बोलो।
सिगरेट है क्या?
बीड़ी लेगा?
ए, उसे अंदर लेकर आओ। ए भाई, पुलिस स्टेशन में सिगरेट पीना मना है।
इसे समझा नहीं सकता। पार्थिव, इसे पीछे के दरवाजे से लेके जा।
हाँ।
जा।
आदित्य, कितनी बार उसके घर में जाकर हमारी इज्जत मिट्टी में मिलाएगा, शर्म नहीं आती?
माँ, बाद में बात करते हैं।
तो चुप कर। शादी में आए सारे मेहमान तेरे पापा से पूछ रहे थे कि आपका छोटा बेटा कहाँ है, तू हमारी ग्रुप फोटो में भी नहीं है।
ए, क्या सिली बातें कर रही हो माँ? Group photo, group photo, group photo चाहिए तो फोटोशॉप कर लेना। सिद्धार्थ, मुझे कोई दुख नहीं है, मैं तेरी शादी अटेंड नहीं कर पाया।
ऐसा कुछ भी नहीं है।
मेरे घर से निकल जा, उसकी कोई जरूरत नहीं है,
रिसेप्शन के बाद चला जाऊंगा।
पापा,
निकल जा।
सुनिए,
कहा ना गेट आउट,
पापा प्लीज, पापा,
ये क्या कर रहे हैं?
निकल जा यहां से, गेट आउट।
अरे सुनिए ना।
पापा।
ए सिद्धू,
अरे बेटा उसे अंदर बुला लो।
पापा मैंने बताया था ना वो बीमार है, उसे अकेला ही रहने दो।
क्यों, उसे भी दस्त है क्या?
चुप रहो पापा, जब भी देखो दस्त दस्त दस्त, और कुछ आता नहीं है क्या? अच्छा पापा, आपकी अलमारी से विस्की ले ली है हाँ मैंने। हाँ
ठीक है बेटा।
वो भी कुछ नहीं खाएगा, तू वापस ले जा।
हाँ हेलो, तू शादी में क्यों नहीं आया? यहां आएगा तो घर पे जरूर आना। ठीक है, बाद में बात करता हूं।
बोल भाई।
मुझे नया जॉब मिल गया है।
कांग्रेट्स यार, तो अब तुम नई लाइफ स्टार्ट करने जा रहे हो।
ए, तूने कहीं मीरा को देखा क्या?
वो मुझे क्यों दिखाई देगी?
तू अपनी स्कूटर लेने नहीं गया था क्या?
नहीं यार, मैं नहीं गया, पापा को भेजा था।
तो अपने पापा से पूछना कि क्या उन्होंने देखा मीरा को।
अरे अभी तो मैं क्लिनिक में हूँ, बाद में फोन करता हूँ।
तूने ध्यान दिया पार्थिव, मीरा ने कॉलेज में कभी किसी से नजर नहीं मिलाई थी। She is a beautiful girl यार, but she looked at me. उस दिन से ये स्टार्ट हुआ। It's some magic man. लेकिन उसने उस दिन क्या कहा? हमारी कास्ट, हमारी इज्जत। किसने सिखाया उसे? हाँ, हम्म, कहां से आया ये सब? It's bloody cruel man, it's unfair, that's what it is. अगर मीरा और मैं साथ होते ना तो हमारा एक बाई प्रोडक्ट होता, a beautiful baby. And now because of some external bloody factors, we both got divided and now that baby will never see the face of this earth. वैसे भी अरेंज मैरिज में लव होता है क्या? मैं इस बात को बिल्कुल नहीं मानता। फर्स्ट नाइट के बारे में पागल हो जाते हैं सबके सब, गधे कहीं के।
ए, it's depend of individual यार। आदि, मीरा की शादी हुए चार महीने हो गए, वो अपनी लाइफ में मूव कर गई है। एक तू है जो लाइफ में पत्थर की तरह स्टक हो गया है।
मीरा की शादी हो गई है, शादी हो गई है, पांच सौ बार बोल चुका है तो।
ऐसा है तो पांच हजार बार बोलूंगा। ए,
पार्थिव इधर आ।
नहीं तू मुझे मारेगा, मैं नहीं आऊंगा।
नहीं मारूंगा पार्थिव, प्रॉमिस। इधर आ।
मान ले तेरी गर्लफ्रेंड को पी एम एस प्रॉब्लम है,
अरे मेरी गर्लफ्रेंड नहीं है यार।
इसीलिए तो कह रहा हूं कि मान ले। उस वक्त तो क्या करेगा? बेबी ये पेन तो हर महीने होता है, बस अगले चार दिन इसे सह लो फिर ये चला जाएगा। नहीं तो उसके करीब जाएगा, उससे कहेगा कि अपने थाइस पर, थाइस का मतलब वल्गर नहीं है, थाइस का मतलब है लैप, गोद। तो उससे कहेगा कि मेरी गोद में सो जाओ, थोड़ा आराम कर लो, उसके दर्द को समझेगा। तूने मेडिसिन पढ़ा है ना? या फिर ये सब भुला कर तो उससे कहेगा कि तुम एक औरत हो तो तुम्हारे नसीब में यही लिखा है।
अच्छा फिर तो ठीक है, इसके बारे में बात क्यों की है?
कैसा ढक्कन है यार, जितना बोला उसमें यही समझ में आया।
अरे समझ गया, तूने जो भी कहा मैं समझ गया। जब महिला पी एम एस में हो या पीरियड में हो तो उसे कैसे ट्रीट करना है, उसी तरह तुम्हें भी ट्रीट करना है, मैं समझ गया। उनको महीने में चार दिन समस्या होती है, लेकिन तुझे पूरा महीना समस्या होती है, ठीक है? अरे मेरे बाप, मैं तेरे मूड के हिसाब से नहीं चल सकता, मुझे क्लिनिक में काम है, मैं चलता हूं।
चल बस।
ए, विस्की की स्मेल आ रही है, माउथ फ्रेश ना खा ले।
क्यों, किसी को किस करने जा रहा हूं?
इसका जवाब तो तुरंत आ जाता है। ए आदि, अगर तूने डार्लिंग ओपन the door करके दरवाजा खटखटाया होता तो जिस काम से गया था वो हो जाता।
हाँ हो जाता।
चांस ही नहीं है राजा, मैं तुझे इतना सा था तब से जानता हूं, समझ गया?
अच्छा वैसे डार्लिंग ओपन the door के बारे में तू कैसे जानता है? मैंने नशे में बक दिया क्या?
ए, तू नशे में जब बकता है तो सिर्फ मीरा के बारे में बकता है। उस पेशेंट को मैंने रेफर किया था उस टकले फोटोग्राफर के लिए।
हम्म,
अच्छा ए, उस दिन स्टार्ट kaise hua था?
उसका रेडियल डिस्क फ्रैक्चर था
हाँ
और वो लड़की हर दिन हॉस्पिटल में फ़ोन करती थी, फियांसे को चिकन खिला सकते हैं क्या, <laughs> मसूर खिला सकते हैं क्या, क्योंकि उसे लगा इससे जॉन्डिस हो गया था।
हाँ, <laughs>
मैं बोला उसे चिकन खिलाने के बजाय मुझे खिला दो, ठीक हो जाएगा।
स्ट्रेट।
हाँ स्ट्रेट।
तू क्या है रे, कैसे किया ये सब? तू तो उसे सिर्फ देखने के लिए गया था और तू डाल के आ गया आइस पैंट के अंदर।
Sir shave.
<laughs>
यार ये एक रोज शेव शेव करके पकाती रहती है।
ए, इसे सीरियस मत ले। <laughs> ए, तुझे क्या लगता है ऐसी बेवकूफी करेगा तो तू मीरा को भूल जाएगा? नहीं ना। अच्छी लड़की को तलाश कर और उसे गर्लफ्रेंड बना। ए, ये आदि तू रो रहा है? ए आदि, छी, बच्चे की तरह रो रहा है, रोना बंद कर रहे। ए, इसीलिए बोलता हूं जो तू नहीं है वो बनने की ट्राई मत कर। ए, तेरी पर्सनैलिटी की तरफ देख, तेरे पे सूट नहीं कर रहा है रे। ए, मेरा यकीन कर, कोई भी लड़की तुझ पर फिदा हो सकती है। गर्ल्स हॉस्टल के सामने तेरे लिए लाइन लग जाएगी। फालतू में मीरा के नाम का इतना रो रहा है।
मैडम एक मिनट मैडम।
या ओके, इतना ओवर भी मत करो।
हाँ ओके मैडम।
ये हॉस्पिटल तो अच्छा है ना, इतना खाली क्यों है?
हाँ मैडम, ये बहुत बड़ा हॉस्पिटल है।
सर, प्रिया मेनन आई है सर, हीरोइन है सर। एम डी ने उन्हें आपको ही रेफर किया है।
आने के लिए कहो।
Doctor Aditya, V I P patient.
Patient.
मैं आपका फैन हूँ, मैं आपकी हर फिल्म में देखता हूँ। आपकी एक्टिंग बहुत अच्छी है।
Thank you.
अगर आप हमारे हॉस्पिटल में शूटिंग करना चाहें तो कॉल मी एनी टाइम, मैं परमिशन दूंगा, नो प्रॉब्लम। She is there, आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो आपकी हेल्प करेंगे। uh, मैडम का देखभाल अच्छे से करना, कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। हाँ, वी I P patient.
भेजे में पानी का लेवल कम हो गया क्या? ब्लैक और व्हाइट का डिफरेंस नहीं समझ में आता? असल में तुम्हारे सेंस ऑर्गन्स काम नहीं कर रहे। हीरोइन को देखने के चक्कर में काम भूल गए अपना। पेशेंट आने पर पहला काम क्या होता है? Sorry about that. बताइए क्या हुआ है?
ये डांस कर रही थी, पैर फिसला और गिर गई।
पैर ट्विस्ट हो गया था, चलने में तकलीफ हो रही है।
Okay, just relax. यहां पर,
हाँ
यहां, Okay.
दुख रहा है।
Tulsi, और नी ब्रेस लेकर आओ।
Yes sir. Okay sir.
हम्म कुछ दिन बेयर स्किन रहना होगा, ये लेगिंग्स वगैरह नहीं पहन सकते। Okay, रात को सोते वक्त इसे निकाल कर सोना है।
okay, ठीक है doctor.
Done.
Thank you doctor.
अब कैसा लग रहा है आपको?
वाह, thanks. पहले से बेटर फील कर रही हूँ।
गुड।
लक्ष्मण,
मैडम इस वक्त बिजी हैं, बाद में फोन कीजिए।
लक्ष्मण, उस डॉक्टर का नंबर पता करो।
हाँ, nine five triple zero one nine zero one zero madam.
Over smartness health के लिए ठीक नहीं होती, जरा संभल कर।
ये क्या कर रहा है इधर?
सिड, तू यहां क्या कर रहा है?
हाथ दिखा,
ए, क्या कर रहा है?
मुंह खोल, दांत दिखा।
छोड़ यार। ए, डिस्टर्ब करने क्यों आ गया है?
ए, कितना पीता है तू? ये सब क्या है?
ये मेरा सामान नहीं है यार, वो पीटर का है। उसका बाप गांव से वापस आया ना, इसलिए।
तू यहां कैसे रह रहा है? अगर तुझे अकेला छोड़ दिया तो?
ए, मैं नहीं जाऊंगा,
क्यों नहीं जाएगा?
नहीं जाऊंगा ना बस।
ये ईगो ट्रिप और कितने दिन?
ये ईगो ट्रिप है,
आदित्य लिसन, पापा से मैं बात करूंगा, सब कुछ ठीक हो जाएगा। हम्म ओके।
बात पापा की नहीं है। I just need some space.
कैसा स्पेस यार, हाँ? घर छोड़े हुए चार महीने हो गए।
तू बहस करने के लिए आया क्या?
ओके, तेरा फेवरेट है रॉयल एनफील्ड इंटरसेप्टर, मैंने ऑर्डर किया है। घर चलना।
मैं नहीं आऊंगा,
अपने घर चलने कह रहा हूं।
चांस ही नहीं है ब्रो, मैं कहीं नहीं जाऊंगा।
क्यों इतना जिद कर रहा है तू?
अरे यार,
कितनी मुश्किल से तेरा एड्रेस मिला है।
ए, किसने बोला था एड्रेस ढूंढने के लिए? मैंने बोला था क्या? दिख रहा है ना मैं ठीक हूं।
मैं तुझे लिए बिना यहां से नहीं जाऊंगा, समझा?
अरे चल जाना।
तू चल। ए आदि,
हाँ मैं शराब पीता हूं, गांजा मारता हूं, तू क्या कर लेगा? ये मेरी मर्जी है, मुझे जो करना है वो मैं करूंगा। Get lost. सुबह सुबह पकाने आ गया।
मैं तुझे इतना समझा रहा हूं और तू चल मेरे साथ।
ए, अरे शिट, छोड़।
आदि, आदि चल, आदि, आदि मेरी बात सुन, आदि।
और बता, हनीमून के लिए कहां गया था?
कहीं भी नहीं,
क्यों?
क्योंकि तू घर से चला गया था तो फिर मैं कैसे जाता?
मतलब तुम दोनों के बीच
नहीं, वैसा कुछ नहीं है।
घर में छोटे बच्चे की आवाज कैसे आएगी?
आ, दो साल तक कुछ नहीं, उसके बाद प्लान करेंगे।
प्लान करोगे? ऐसी चीजें कोई प्लान करता है क्या? इसका अपना एक फ्लो होता है, naturally, out of out of love, you know.
Rolling,
Yes sir.
action.
Move move. Sir good morning sir.
Hmm जूस है क्या?
चाय या कॉफी? हाँ है सर। सर मैडम शॉर्ट में बिजी हैं, पांच मिनट में आ जाएंगी।
हम्म
Sir juice. अब है?
हाय आदि, मैंने सोचा नहीं था कि तुम आओगे।
हाय। अब घुटना कैसा है?
पहले से बेटर है। शूट के बाद नी पैड पहनकर रखती हूँ। यही जानने के लिए आए थे क्या?
कहानी सुनाने आया था।
कहानी सुनाओ ना।
जब कॉलेज में था तो मेरी एक गर्लफ्रेंड थी, मीरा नाम की। हम ऑलमोस्ट साथ रहते थे, लिविंग इन। उस लड़की की शादी हो गई है।
ओह,
उसे भुलाने की मैं कोशिश करता हूँ लेकिन आ, कुछ वर्कआउट नहीं होता।
I am so sorry.
ये मुझे फीलिंग्स नहीं चाहिए। That's what screwed me in the first place. Just a simple request.
बोलो ना।
फिजिकली हेल्प करोगी क्या? चाहो तो मेरा मेडिकल सर्टिफिकेट ला सकता हूँ।
व्हाट?
हाँ, ओपनली कुछ रॉ करते हैं। Friends with benefits, no strings attached, no questions asked. It'll be fantastic. क्या कहती हो? क्या तुम्हें सोचने के लिए वक्त चाहिए?
आदि, हाय।
प्रिया, ये मेरा दोस्त है
Lakshman.
Yes madam.
ए आदि,
ए पार्थिव, बैठना।
ये देख तेरे लिए surprise।
Hey Tarun, what's up bro? Good to see you. कैसा है तू?
मैं अच्छा हूँ यार, आज ही सुबह आया,
कब आया? तेरे लाइसेंस का क्या हुआ?
लाइसेंस क्लियर हो गया यार।
Congrats bro, nice nice. और बताओ व्हाट्स अप?
अरे यार, काव्या के लिए उसके घर वाले लड़का देख रहे हैं, उसी टेंशन में उसने मुझे अर्जेंटली बुला लिया यार, और मैं आ गया।
इतना सीरियस था तुम्हारा रिलेशनशिप?
हाँ तो
देख दोस्त, मैं बस ये कह रहा हूँ, हर कोई पैसे के पीछे पागल हो रहा है यार। थोड़ा इजी ले ले। बात बनी तो ओके, नहीं बनी तो डबल ओके, वरना मेरे जैसा बन जाएगा। <laughs>
ए कैसी बातें कर रहा है, तुझे किस चीज की कमी है रे? यहाँ तो हीरोइन के साथ बैठा है। हाँ अच्छा बता, तुम दोनों क्या सीरियस बात कर रहे थे? शॉर्ट डिस्कशन हो रहा था क्या? सेट हुई भी है कि नहीं?
ए, बकवास मत कर, मैं सिर्फ बात करने के लिए आया था।
वर्किंग प्रोसेस है? ओ ए तरुण, मैंने क्या कहा था, नाइट में सूरज दिखेगा, टीवी में बताया था ना।
ए, उसे मीरा के बारे में बताया मैंने। मैंने उससे थोड़ी सी फिजिकल हेल्प मांग ली है।
Physical help?
हम्म मैडम धीरे धीरे हाँ बोल देगी।
तो मैडम ने फिर तुझसे क्या कहा?
ए पार्थिव,
हाँ बोल।
लड़की को क्या हो गया? मेरे कपड़े इस्त्री कर रही है।
कौन सी लड़की रे?
प्रिया यार,
प्रिया। ए अभी तू कहां पर है?
मेरे फ्लैट में हो। उसने कॉफी पिलाकर जगा दिया।
ओ पी ली क्या? काम पूरा हो गया?
इतना सोचेगा तो दिमाग घिस जाएगा।
अरे अब तो हो जाएगा ना, हैप्पी जर्नी। ए, जो मैं बोल रहा हूँ ना सब ध्यान से सुन। मैंने उस लड़की की विकिपीडिया पेज को पढ़ा है। वो लड़की हैदराबाद आई I T से पढ़ी लिखी है और उसके पिता Delhi high court retired chief justice है। समझ गया ना? सुनना, तुझे इससे बढ़िया लड़की नहीं मिलेगी, इसे पसंद कर और सेटल हो जा। ए, वो तेरे कपड़े इस्त्री करी, तुझे तभी समझ जाना चाहिए था।
हे पार्थिव, मुझे वो लोग पसंद नहीं है जो मेरे इतना करीब आने की कोशिश करते रहते हैं। मुझे सिर्फ मीरा का ये करना पसंद है।
अरे यार तू फिर से शुरू हो गया। मीरा की शादी हो चुकी है, वो चैप्टर खत्म हो गया है। तो आखिर कब तक मीरा के नाम की माला जपता रहेगा? मुझे तो कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है।
तुम एक हीरोइन हो और एक मासूम लड़के को यहां लेकर आई हो। किसी ने देख लिया तो क्या सोचेगा?
लक्ष्मण है ना बाहर। उप्स।
ओ या
Aadi, Aadi, oh I love you. Aadi, Aadi, Aadi क्या हुआ?
A,
मैडम, मैडम मैडम आप अंदर बैठिए।
आदि वेट, लक्ष्मण हटो यहां से।
मैडम, अब madam, madam
Aadi wait, what happened?
what happened मतलब?
सुनिए,
तुमसे कहा था ना दो साल से प्यार में हूं, तो फिर ये I love you सब क्या है? बकवास। छी।
आदि चलो कार में बैठकर बात करते हैं प्लीज।
ए, हम दोनों के बीच कुछ नहीं होने वाला। हमारे बीच ये लव क्यों ला रही हो? इंटेलिजेंस जीरो है क्या? Why you being so bloody emotional?
Aadi
देखो ना अब मैं तुमसे मिलूंगा ना तुम्हें मुझसे मिलना चाहिए। I am done with your shit.
अच्छा रियली? एक बात सुन लो आदित्य, वो लाइफ मीरा के साथ ही खत्म हो चुकी है। तुम्हें क्यों समझ में नहीं आ रहा है?
मैडम, मैडम।
लक्ष्मण जाओ यहां से। एक बात सुन लो आदित्य, वो लाइफ मीरा के साथ ही खत्म हो चुकी है। तुम्हें क्यों समझ में नहीं आ रहा है?
Hello.
Hello sir, hospital से तुलसी बात कर रही हूँ।
हाँ बोलो तुलसी।
सर प्रभु सर का एक केस है, इमरजेंसी है सर।
ए तुलसी, आज मेरी छुट्टी है यार।
जानती हूँ सर, पर हेलो
हाँ
सर, यहाँ कोई नहीं है sir.
Tulsi,
Sir emergency case है सर.
ए तुलसी, नहीं मैं सर्जरी करने की हालत में नहीं हूँ तुलसी, कल देख लेंगे।
सर सर प्लीज सर, चाहिए तो मैं आपका पैक तैयार करके रखूंगी। बहुत क्रिटिकल है सर, पेशेंट का बहुत सारा ब्लड लॉस हो चुका है, वो मर सकता है।
ठीक है, फॉलो the basics, patient को वेंटिलेटर पर रखो, मैं आ रहा हूँ।
Okay sir.
सर यही पेशेंट है।
ओके,
सर
सब कुछ रेडी है ना?
सर सर संभल कर बैठ जाइए। ठीक है sir. Sir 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 Deepa.
हाँ सिस्टर।
सर सर आप ठीक है sir?
Sir sir.
Sir
Tulsi, क्या है ये सब?
जी सर।
What happened? यह ऑर्बिट हॉस्पिटल के रेपुटेशन का मामला है। चाहे कुछ भी हो जाए, मैं उसका लाइसेंस कैंसिल कर दूंगा जिसने ये सब किया है। मैं किसी भी हद तक जाऊंगा। अपने फेवरेट डॉक्टर को बोल देना, मैं उसे कोर्ट में मिलूंगा।
मैम यहाँ से सीधा जाएंगी तो one seven zero nine first में।
hmm Okay thanks.
ए, तेरे लिए कुछ खाने के लिए लेकर आऊं?
सिगरेट है क्या?
Cigarette?
Aditya
Hello
Hello aunty.
कैसा है बेटा?
अरे पार्थिव, लाइफ में ऐसा टाइम आता है जब आपकी आपकी बॉडी वार्निंग देती है कि इसकी क्षमता खत्म हो रही है, तुम्हें ये सब रोकना चाहिए। लेकिन ये तो उसे सुनना होगा, नहीं तो वो मर जाएगा।
पर वो किसी की सुनता कहाँ है सर?
बहुत पीता है ना? क्यों बेटा?
हाँ माँ, मैं डेली पीता हूँ। उससे आपको क्या? मुझे ऐसा ही रहना पसंद है। Just let me be. जब देखो तब सवाल करके परेशान करते रहते हैं।
यह आप कैसा सवाल कर रहे हैं? Is this how you handle a sensitive issue? Let's face facts. Doctor Adithya Varma हमारे कॉलेज का टॉपर है। वो one of the best doctor है सेंट पैट्रिक्स का। हाँ, वो थोड़ा गुस्से वाला जरूर है, मानता हूं मैं इस बात को, लेकिन अल्कोहल और ड्रग्स वो ऐसा नहीं कर सकता। एक अच्छा क्वालिफाइड डॉक्टर होना इतना आसान है क्या?
Sir, but Indian Medical Council.
क्या Indian Medical Council? Indian Medical Council doctors के लिए है, यह हमारी आपस की बात है, not for media and politics.
दादी माँ, कल तक आप मुझसे पूछ रही थी कि वो कहाँ है। अब जब आप जान चुकी हैं कि वो कहाँ है तो आप जाती क्यों नहीं?
मैं उसे इस हालत में नहीं देख सकती, मुझसे ये नहीं होगा बेटा।
मत देखिए, एटलीस्ट फोन पर तो बात कीजिए। आप उसे बुलाएंगी तो वो जरूर आएगा दादी माँ।
सिद्धार्थ, जब हम किसी से दिल से प्यार करते हैं ना, तो मरना अलग बात है, पर छोड़कर जाना अलग। फर्स्ट केस में वो इंसान वापस नहीं आएगा ये सोचकर हम अपने दिलो दिमाग को मना लेते हैं, मेरी तरह। सेकंड केस में हम आसानी से इस बात को नहीं मानते। It's very painful. Aditya की तरह मैं उसकी हेल्प कर सकती हूँ, लेकिन उसका दर्द शेयर नहीं कर सकती। वो तो उसे अकेले ही सहना पड़ेगा।
हाँ तो उसे ऐसे ही छोड़ देना चाहिए।
Suffering is very personal, Siddharth. Let him suffer.
आदि, मिस्टर अनंत नायर एक सक्सेसफुल लॉयर हैं, यही तुम्हारा केस हैंडल करेंगे। और अगर तुम
First of all इसे बार बार केस केस मत कहो, जैसे कि मैंने कुछ गलत किया है, क्योंकि मेरी नज़र में यह केस है ही नहीं। उस दिन इमरजेंसी में कोई नहीं था, इसीलिए मैंने जाके हैंडल किया। वैसे भी पेशेंट अभी जिंदा है ना।
ऐसे केस में पेशेंट जिंदा है या मुर्दा यह मायने नहीं रखता। इंपॉर्टेंट यह है कि उस केस में सर्जन तुम हो। सर्जरी के वक्त अल्कोहल कंज्यूम किया है, वो परमिसिबल लिमिट में था या नहीं था, मुद्दा यह है। यह criminal negligence case medical negligence case में बदलेगा। सो आदित्य, टेल मी, उस दिन तुमने कितना पिया था?
Criminal negligence. Sir, उस दिन हॉस्पिटल में मैं किस कंडीशन में गया मुझे ही पता है। I had lost motor control. किसी तरह बस बात कर पा रहा था। मैं चेयर में बैठा और हेड नर्स को गाइड करके सर्जरी करवाई। अगर उस दिन वहां नहीं गया होता तो पेशेंट मर जाता। Medical negligence, my foot.
वो हम लोगों ने भी सुना और हमें समझ में आता है।
Are you a surgeon?
Sid, ये आदमी हमारे ही साइड है ना?
Of course.
तो फिर ऐसा क्यों बोल रहा है? I don't like his interrogation tone.
Aditya please, ये केस बहुत दूर चला गया है। इंडियन मेडिकल काउंसिल भी इन्वॉल्व है।
Sid, I need a better lawyer.
Hospital management तुझे गिल्टी प्रूफ करने में लगी है। As a womanizer, as a drug addict, as as an alcoholic womanizer, for God's sake. Already T V में, न्यूज़पेपर में सब जगह बात चल रही है। मुझे तुम्हारा सपोर्ट चाहिए ताकि तुम्हें इससे निकाल सकूं। आदित्य, तू सुन रहा है? प्लीज यार, मैं तुझे बचाने के लिए कुछ भी कर सकता हूं। प्लीज यार, बस थोड़ा प्रेजेंस ऑफ माइंड चाहिए।
ये आई विटनेस मटेरियल है। इसमें तुम्हारे पेशेंट्स ने साइन किए हैं कि तुम वंडरफुल सर्जन हो। ये कुल चार सौ चौरासी रेडियोग्राफ्स हैं। Your total working days are two hundred fourteen. Total count of surgery are four hundred eighty six. उसमें से एक दो केस आउट ऑफ स्टेशन है, बट आपके हॉस्पिटल लॉगबुक में एंट्री की हुई सर्जरी के केसेस तीन सौ हैं। लॉगबुक झूठ बोल सकता है, लेकिन रेडियोग्राफ्स नहीं, क्योंकि हर रेडियोग्राफी में डॉक्टर Adithya Varma यानी तुम्हारा ही नाम दर्ज है। I can give you the backup also. Plus ये है कि पेशेंट अभी तक जिंदा है, सो हम उसे कुछ पैसे देकर मैनेज कर सकते हैं। It's so easy. Minus ये है कि हॉस्पिटल मैनेजमेंट ने आपका ब्लड सैंपल कलेक्ट किया है, जिसमें अल्कोहल लेवल एक सौ चालीस प्लस आया है, and you are high on cocaine.
तो अब हम क्या करें?
Good question. हम उस ब्लड टेस्ट में प्रिजर्वेटिव ऐड करेंगे, फिर फॉर्मल टेस्ट लेवल में वेरिएशन होने की वजह से रिजल्ट गलत है ऐसा कहकर ब्लड टेस्ट को इनवैलिड कर सकते हैं। खास बात यह है कि एक सौ चौरासी सर्जरी केसेस की लॉगबुक में एंट्री ही नहीं है जो तुम्हारे द्वारा की गई है। The hospital management will feel guilty. Aditya, very simple, neatly shave करके अच्छा सा पैंट शर्ट पहन के शांति से आ जाओ, और उस दिन तुमने जो बोला है वही बोलो, कॉन्फिडेंस के साथ। बाकी मैं देख लूंगा। ओके सिद्धार्थ, मैं चलता हूं। Okay bye.
मैं आता हूं सर।
इस केस को हमने ऑलमोस्ट विन कर लिया है। मुझे बस यही चिंता है तुम्हारे भाई के एग्रेसिव माइंड की। सिद्धार्थ, हमारे डेमोक्रेसी में ऐसे नेचर वाले लोग अच्छे नहीं माने जाते। तुम्हें इसका ख्याल रखना होगा। तुम अभी चाहे जितने पैसे देकर मैनेज कर रहे हो, लेकिन उस मैनेज को अपने फेस पर कभी मत दिखाओ। Okay bye.
Thank you.
Hmm
आदि,
आदि, आदि,
आदि, आदि,
ए पार्थिव, ए ए ए आदि, आदि, आदि उठ, ए आदि,
कहाँ है रे वो? ए, ए, ए आदि इधर देख, आदि
आदि उठ,
उठो, उठो उसे, आदि, अरे यार आदि
आदि, आदि, आराम से आराम से बिठा यहाँ पे चेयर।
इधर उठो, आदि इधर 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 उठा के लाओ। ए आदि, आदि,
ए आदि,
हे आदि, ए ए आदि,
हे हे आदि, ए क्या कर रहा है यार?
क्या यार,
ए ए ये सब क्या? ए आदि,
ए
सब कुछ खत्म हो गया है, सब कुछ खत्म हो गया।
ए पार्थिव क्या कर रहा है? ये ये ये, ये सब क्या है पार्थिव?
अरे तू चुप होना।
अब
ए आदि इधर देख, ए उठ जा, ए आदि, ए ए ए देख रहे इधर, खींच खींच, चल खींच, ए जल्दी खींच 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 ना, ए आराम से आराम से,
आदि, ए आदि, आदि,
ए ए, ए,
ये ये आदि,
अब कैसा है वो?
अब ठीक है।
ए तेरे भाई ने कितनी तकलीफ से तेरे लिए इनकोर्ट हाउस हियरिंग रखी है, तैयार हो जा और नॉर्मल रहने की कोशिश कर।
हाँ, पीने के बाद नॉर्मल कैसे रहते हैं ये तू मुझे सिखाएगा।
ए, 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 पैंट भी तो पहन ले।
मैडम, इनकी ड्रिंकिंग प्रॉब्लम है। इनके डर से हॉस्पिटल की नर्सें भी इनको लीकर सर्व करती हैं। In fact surgery dressing room में भी काफ़ी सारे ड्रग्स पाए गए हैं। ये सबके साथ रूडली बिहेव करते हैं। ये सारी बातें मुझे बाद में पता चली।
पर टॉक्सिकोलॉजी रिपोर्ट बिल्कुल क्लीन बता रही है। आपको प्रूव करना होगा। इस तरह इमोशनल स्टेटमेंट कोर्ट एक्सेप्ट नहीं करता। तीन सौ रिकॉर्डेड वीडियोस और टेस्टिमोनीज हमें मिले हैं पेशेंट्स के, और मैंगलोर के सेंट पैट्रिक्स मेडिकल कॉलेज के डीन का रिटन डॉक्यूमेंट भी हमारे पास है, explaining his sincerity and efficiency.
ये पार्थिव, कॉन्वोकेशन में जो शपथ ली थी वो वो तुझे याद है क्या?
ए, अब ये केस तेरे फेवर में ही है, इसे खराब मत करना।
लेकिन ये गलत है।
इनके सारे डॉक्यूमेंट्स मुझे दीजिए।
मैम।
ए, सिद्धार्थ, क्या है ये सब? कितना पैसा दिया तूने इन्हें?
आदित्य शांत,
ये तो पापा को देखना, पापा को ये सब पसंद नहीं है।
ये क्या बोल रहा है तू? जरा चुप हो जा
यार, मैंने गद्दारी की है अपने प्रोफेशन से।
प्लीज यार, बात मान।
अगर आज पैसे खिलाकर केस जीत भी जाऊंगा तो डॉक्टर के नाते मैं काम कैसे करूंगा?
Shut up Aadi,
I can't, I can't, I can't do that. I'll be living a lie.
कुछ मत बोल, मेरी बात सुन प्लीज प्लीज
अगर मैं अभी जेल चला जाऊंगा तो तेरी इज्जत कम हो जाएगी। बोलना, तू ऐसा ही सोच रहा है ना,
प्लीज यार, चुप हो जा।
Please stay quiet.
इसीलिए तू ये सब कर रहा है ना Siddharth? Please.
Silence. Doctor Aditya Sharma, अगर आपने अब कुछ बोला तो हमें मजबूरन आप पर एक्शन लेना होगा। Do you understand that? सिर हिलाना काफ़ी नहीं है, you have to say.
Yes, I understand.
तुमने जब सर्जरी की थी तब टाइम क्या हुआ था?
मुझे याद नहीं है।
तुम किस तरह का केस हैंडल कर रहे थे? Can you explain that in detail?
Road traffic accident case था, multiple fractures, patient was diabetic, long history of asthma. Patient का नाम शंकर है, Age fifty eight.
Good. आपकी अपोजिशन वालों का कहना है कि आप उस वक्त होश में नहीं थे और आधे होश में आपने हेड नर्स को डायरेक्ट करके पेशेंट को स्टेबलाइज करके सर्जरी की। क्या यह सच है?
Yes.
Now tell me doctor Aditya, क्या उस दिन तुमने सर्जरी के पहले किसी तरह का नशा किया था या फिर कोई अल्कोहल कंज्यूम किया था और any other form of substance abuse?
नहीं लिया बोल।
I repeat the question, क्या तुमने किसी तरह का ड्रग्स लिया था या अल्कोहल कंज्यूम किया था सर्जरी के एक दिन पहले?
आदि बोल दे यार,
आदि
प्लीज यार, प्लीज बोलना, प्लीज बोल। आदि,
Yes,
क्या तुमने सर्जरी के दिन शराब पी थी?
yes, I was drunk. उसके अगले दिन भी पी थी मैंने। मैंने नशे में ही सारी सर्जरीज की हैं और मैं इस वक्त भी न इस वक्त भी नशे में हूं। Yes, I am an alcoholic. I have a drinking problem.
आदि आदि ए
लेकिन आज तक मैंने किसी किसी पेशेंट को नुकसान नहीं पहुंचा है। And I'm proud to say it. I'm good at what I do, God damn it. लेकिन पेशेंट का डॉक्टर पे भरोसा होता है, वो मैंने तोड़ दिया है। And, and I do not deserve to be a doctor. इसका हॉस्पिटल से कोई लेना देना नहीं है। Please make that clear.
I think there is nothing more to say. अगले पांच सालों के लिए तुम्हारा लाइसेंस सीज कर दिया गया है। उसके बावजूद अगर तुमने प्रैक्टिस करने की कोशिश की, you will be put behind the bars for three years.
Dad, I'm sorry. Said I'm sorry यार।
Section two sixty-nine of the I P C, causing hurt by act endangering lives or personal safety of others.
hey, चुप नहीं रह सकता था?
Whoever causes hurt to any person by doing any act so rashly or negligently has to endanger human life for the personal safety of others shall be punished with imprisonment of either description for the term which may extend three years or with fine which may extend up to five hundred rupees or with both.
हाँ, तुझे बोलने की क्या जरूरत थी? हाँ, तुझे इतना समझाया था मैंने, सुना नहीं ना?
चलो मीरा।
क्या रे, तू फिर से पीने लग गया है क्या?
हाँ तो इसी में मजा है।
भाई वैसे मैं ये पूछना चाहता था कि सारा सामान कहाँ है? सब बेच दिया क्या?
तेरी दीदी की पुण्यतिथि के लिए पैसे चाहिए थे ना, इसीलिए बेचना पड़ा।
ए
ए लगता है यार।
ए अगर तुझे पैसे चाहिए थे तो फिर मुझे बोल देता ना।
पार्थिव पैसे अंदर रख।
अरे मैंने तुझसे कई बार पैसे लिए, वो समझ के रख ले।
ए उस दिन तेरे घर पे खाना खाया ना, उसी का हिसाब रख ले।
ए ज्यादा नाटक मत कर, ये ले पकड़। ए ए क्या कर रहा है?
चल निकल यहां से।
ए
हेलो मिस्टर, कोई है कि नहीं यहां का एसी? अरे मेरा फ्रिज कहाँ है? अरे फर्नीचर, ए मेरा सामान कहाँ है सब? हेलो, क्या चल रहा है इधर? यहां से निकलो, निकलो नहीं तो पुलिस को बुलाऊंगा। Get out.
तुम्हें कल एक जगह दिखाऊंगा ब्रो, तुम आज की रात वहीं सो जाओ। Okay bro? Bro यहाँ पे सो जाओ, बहुत अच्छी जगह है, कोई कुछ नहीं बोलेगा। सुबह तुम्हें एक अच्छी जगह सेट कर देता हूँ, ठीक है ना?
हम्म।
सर आपके दोस्त यहाँ नहीं है, खाली करके चले गए।
क्या हुआ? कहां चला गया?
मुझे नहीं पता सर।
अरे भाई पैसा तो देकर जाओ।
ए ब्रो, इसको क्या बोल रहा है? मेरे अकाउंट में लिख ले।
ए, तू खुद फोकटिया है।
ए भाई दो चाय, दो दिन ब्रो, फिर घर सेट हो जाएगा। टेंशन मत लो ब्रो, मैं हूं ना, हम लोग एक ही टीम में हैं। अरे यम्मा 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 यम्मा, ये खूबसूरत। अरे चाय आ जाएगा कि नहीं?
ए तू यहां पर क्या कर रहा है? तुझे पता है मैं तुझे कहां कहां ढूंढ रहा हूं? बेवकूफ कहीं का।
हाय ब्रो।
ए चल निकल निकल। भाई दादी मां अब नहीं रही।
आदित्य।
बेटा बैठ जाओ।
नहीं कोई बात नहीं, आप बैठ जाइए। पापा कहाँ है माँ?
वो वहां पर है।
पापा, आप यहाँ अकेले क्यों बैठे हैं पापा? पापा, पापा, I can understand पापा कि आप कैसा महसूस कर रहे हैं। दादी के गुजरने का सबसे ज्यादा दुख आपको है पापा। हमने कभी सोचा भी नहीं था कि ये दिन आएगा। दादी के जाने से ऐसा लगता है घर की रौनक ही चली गई है। सब कुछ सपने जैसा लग रहा है। पापा, लाइफ में पैदा होना, प्यार होना, वापस जन्म लेना और फिर से मर जाना, बस टेन परसेंट होते हैं ये इंपॉर्टेंट मोमेंट्स। बाकी नाइन्टी परसेंट तो इन मोमेंट्स के लिए हमारे रिएक्शंस हैं। पापा, ये आपकी लाइफ का एक इंपॉर्टेंट मोमेंट है। पापा उठ जाइए प्लीज, आपसे मिलने के लिए बहुत लोग इंतजार कर रहे हैं। पापा प्लीज आप मेरी बात मानिए और अंदर चलिए। उठिए ना पापा, प्लीज मेरी बात मानिए, उठ जाइए। चलिए चलिए मेरे साथ आइए। आइए पापा, मेरे साथ चलिए। It's okay पापा, आइए।
दे। काफी दिन हो गए, कॉलेज में मैं ऐसे ही पीता था। ये ले।
नहीं पापा,
आदित्य, अंग्रेजी में एक कहावत है, it's not the goodbye that hurt but the flashback it's follow. ये तेरे लिए बहुत सिंपल लगेगा, लेकिन इसमें काफी सच्चाई है। I think ये समझने का टाइम आ गया है।
पापा, I am sorry, मैं आज से सारी बुरी आदतें छोड़ दूंगा, I promise.
It's okay Aditya, मैं समझ सकता हूं। Why don't you take a break? I think you deserve it. Come back, नई शुरुआत करते हैं। जिंदगी काफी लंबी है, इसमें बहुत कुछ करना बाकी है। ऐसे टाइम वेस्ट करने का कोई मतलब नहीं।
भैया यू टर्न लेना।
यूरोप आया है, एक फोन नहीं कर सकता था क्या? मैं जहां रहता हूं यहां से दो घंटे का रास्ता है। मैं फोन करता हूं तो फोन नहीं उठाता। अच्छा तेरी मर्जी। वैसे यहां क्या कर रहा है?
ए तरुण, यहां आने से पहले मैंने मीरा को देखा। मुझे लगता है she was eight months pregnant.
तो फिर
वो खुश नहीं है यार, उसे देखते ही मैं समझ गया।
ठीक है यार, उसकी शादी जबरदस्ती करवा दिया, ओके, लेकिन प्रेगनेंसी
तो क्या हुआ?
क्या हुआ मतलब?
ए, वो मेरी है यार, वही है, वही मीरा। उसकी शादी हो गई, प्रेग्नेंट हो गई तो कुछ बदल जाएगा क्या?
आदि जो बोल रहा है सोच समझ के बोल रहा है ना?
मैं आज रात वापस जाने वाला हूं। उस दिन मैं नशे में था, सब गड़बड़ कर दी। आज पूरे होश में हूं, अब भी बोल रहा हूं, मीरा मेरी है, उसे मेरे पास आने से कोई रोक नहीं सकता।
ए, मीरा की शादी हुए नौ महीने हो गए, अभी वो किसी और की बीवी है। थोड़ा तरीके से बात करना, पुराने स्टाइल में बात मत करना, समझा? अगर तूने कुछ भी गड़बड़ की ना, उधर देख रहा है वो एक्सरसाइज कर रहा है, वो हड्डी पसली तोड़ देगा, समझ गया ना? देख मीरा आ गई।
मीरा, मुझे तुमसे कुछ बात करनी है। मीरा प्लीज मेरी बात तो सुनो। मीरा, बेबी तुम गुस्से में हो, मैं समझ रहा हूं। बेबी प्लीज, बेबी एक बार मेरी तरफ देखो।
आंटी, थोड़ा सा पानी दीजिए।
Meera, Meera please, baby why you ignoring me? ठीक है मुझसे बात मत करो, लेकिन मेरी बात तो सुनो।
मुझे क्यों सुनना होगा? उस दिन मैंने कितना कहा था पर तुमने सुना, तो अब मैं क्यों सुनूं? चले जाओ यहां से, जस्ट गो।
मैं जाने के लिए नहीं आया मीरा, तुम्हें साथ ले जाने आया हूं, चलो।
तुम्हें बिल्कुल शर्म नहीं आती ना?
Baby please,
Please just stay away.
Baby ये सब क्या है बेबी? हम दोनों ही खुश नहीं हैं। मेरे साथ आओ, हम साथ रहेंगे।
मैं खुश हूं या नहीं ये डिसाइड करने वाले तुम कौन होते हो?
बेबी हम दोनों अलग अलग रहकर खुश नहीं रह सकते, I know that.
मैं खुश हूं। तुमने मुझे कहा था ना किसी भी लड़के से शादी कर लो, याद है ना तुम्हें? Thank you so much. तुमने जैसा कहा था बिल्कुल वैसा ही हुआ। अब तो तुम खुश हो ना? जाओ यहां से, जाओ।
बेबी बार बार जाने के लिए मत कहो, चलो मेरे साथ।
उस दिन तुमने मुझे टाइम दिया था ना, छह घंटों का, याद है? तुम मुझे छोड़कर कैसे चले गए? उन छह घंटों में मेरी जिंदगी बदल गई आदि। औरतों के लिए घर में कई रिस्ट्रिक्शंस होते हैं। तुम्हारी कोई सिस्टर नहीं है ना, इसलिए तुम नहीं समझ पाओगे। सब कुछ पार करके मैं उस रात तुम्हारे घर आई थी, तुमसे मिल नहीं पाई। मैंने ये भी सहन कर लिया। उम्मीद कर रही थी कि तुम आओगे, लेकिन तुम नहीं आए। और सब कुछ खत्म होने के बाद दो दिन बाद तब भी तुम शांत बैठे रहे। तुम सब कुछ भूल गए।
नहीं मीरा, तुम उस दिन आई थी ये उसे पता नहीं था, प्रॉमिस। तुमने फोन नहीं किया इसलिए साइको हो गया और मॉर्फिन इंजेक्शन लिया जिसका ओवरडोज हो गया। There very hopeless situation that night, just miss हो गया वरना मर जाता। दो दिन के बाद होश में आया और इस बीच तुम्हारी शादी हो गई, तुम्हारे भाई की शादी हो गई। ये सब इतनी जल्दी हुआ, जब उसे होश आया तो तुम्हारी शादी के बारे में सुना। उसके अगले पल इसके पिता ने इसे घर से निकाल दिया। वो हॉस्पिटल में काम करते हुए अकेले रहता था। वो घर भी तब गया जब उसकी दादी मर गई। ये सारी बातें तुम्हें नहीं पता है।
मैं उस दिन इतना दूर आया था मीरा, लेकिन तुमने एक बार भी पलट के नहीं देखा।
कितने दूर थे? हिमालय पर्वत पर थे क्या? बोट क्लब से आर डी आर, बस इतना ही ना।
और मैं क्यों देखती? वैसे भी तुम आए क्यों थे वहां मार खाने? Please don't remind me all that, just go.
Meera, calm down baby, please please calm down. ठीक है, मैं अपना चेहरा नहीं दिखाऊंगा, लेकिन एक आखिरी सवाल पूछता हूं, उसका जवाब दे दो।
पूछो।
मेरे साथ आने से तुम्हें कौन रोक रहा है? यही ना? This Meera, this is just flesh and blood.
Oh really?
Meera, मेरा यकीन करो, मैं तुमसे कह रहा हूं, मैं सब कुछ संभाल लूंगा। ये सोसाइटी, हमारी फैमिली, ये फ्रेंड्स, सब के सब भाड़ में जाएं। मीरा, इसके बारे में ज्यादा मत सोचो, मेरे साथ चलो।
ठीक है, अब मैं तुम्हारे साथ आऊंगी। और जब ये बच्चा पैदा होगा, ये पापा किसे बोलेगा?
मुझे बोलेगा।
सुनने में कितना अच्छा लगता है ना, लेकिन मुझे विश्वास नहीं होता। तुम्हारे पास तो तुम्हारी हीरोइन है। तुम्हें जो प्यार करते हैं उन्हें भूलने के लिए तो तुम्हारी शराब है और ड्रग्स भी। अब जाओ यहाँ से,
नहीं मीरा, उन दोनों के बीच ऐसा कुछ भी नहीं है।
ए पार्थिव, मीरा तुम्हारे अलावा मेरे लिए कोई जरूरी नहीं है। तुम कहो तो मैं तुम्हारे हस्बैंड से बात करता, मैं अभी जाकर उससे मिलता। तुम एक बार हां तो कहो प्लीज।
सामने आओ, बैठो, कम क्लोजर। बेबी, तुम मेरे बिना इतने दिन कैसे रह गए बताओ? शादी होने के तीसरे ही दिन मैंने वो घर छोड़ दिया। मैं तुम्हारे पास नहीं आना चाहती थी क्योंकि मैं मैं तुमसे बहुत नाराज थी। I was so angry with you. मैंने मम्मी पापा से भी मुलाकात नहीं की। यहीं पास के हॉस्टल में रहकर क्लिनिक में काम करने लगी। मेरा गुस्सा कुछ बाद कम हो गया। मैंने तुम्हारे पास वापस आने की सोचा और फिर मेरा पीरियड्स होना बंद हो गया। मुझे पता चला कि मैं प्रेग्नेंट हूँ और फिर मुझे तुम पर और ज़्यादा गुस्सा आ गया। कुछ दिनों बाद मैं तुम्हें फिर से देखना चाहती थी। फिर मैंने पेपर और मीडिया में उस हीरोइन के साथ तुम्हारे रिलेशन के बारे में पढ़ा। मैं बहुत अपसेट हो गई। जानते हो, मैं इसी दिन का इंतजार कर रही थी, उम्मीद कर रही थी कि तुम मुझे जरूर ढूंढ लोगे और आज आज तुम मेरे सामने हो। आदि, मैंने अपने पति को खुद को छूने तक नहीं दिया, अपने नजदीक तक नहीं आने दिया। Aadi, this is not just flesh and blood.
मैं तुम्हें क्लियरली बता देती हूँ, this is your baby. Yes Aadi, मैंने कई बार सोचा कि तुम्हें बता दूं, लेकिन तुम्हें बता ही नहीं पाई। मैंने इस बारे में किसी को नहीं बताया है, यहाँ तक कि मम्मी पापा को भी नहीं। I wanted to tell you first.
बोलो।
I am pregnant. You'll be a father soon. I am pregnant. We'll be parents soon. Aadi, Aadi, तुम पर मैं कितना गुस्सा हूँ पता है? सोचा था कि इस जन्म में कभी तुम्हें माफ नहीं करूंगी, लेकिन
I am sorry, I am sorry.
मुझसे शादी कर लो आदि, आज, अभी, अभी इसी वक्त।
हाँ क्या?
Congrats Aadi.
आइए ना।
सारी गलती मेरी थी। तुम दोनों का प्यार कितना पवित्र था यह बात मैं समझ नहीं पाया। मुझे माफ कर दो। जानता हूं माफी के काबिल नहीं हूं, बस इतना ही कहूंगा, हमेशा खुश रहो।
अरे तुमने मेहंदी क्यों नहीं लगवाई?
हाँ, अच्छा है ना? ठीक है।
इसकी भी शादी करवा दो जल्दी जल्दी।
मैंने तो कभी सोचा ही नहीं था।
ओके गाइस, जरा एक दूसरे के पास आओ। हाँ,